नमस्कार, आप सबका स्वागत है let's crack UPSC CSE Hindi में। मैं Lalit Yadav अपनी एक और धुआंधार रिवीजन क्लास लेकर के आप सबके सामने हाजिर हूं। आज की क्लास में हम राज्य विधानमंडल के बारे में चर्चा करेंगे। जिस तरीके से केंद्र के लेवल पर कानून बनाने के लिए संसद होता है, ऐसे ही राज्य के स्तर पर कानून बनाने की प्रक्रिया राज्य विधानमंडल के द्वारा तय की जाती है। तो राज्य विधानमंडल क्या होता है, कितने सदन होते हैं, कैसे इसके सदस्य चुने जाते हैं, क्या प्रक्रिया होती है, संसद से ये कैसे अलग है, इसके ऊपर आज की क्लास में हम चर्चा करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, one of the most important chapter जो m laxmikanth से जहां से सवाल पूछे जाते हैं। हाल फिलहाल में जितने भी क्लासेस मैंने आपके लिए ली हैं वो सारी की सारी ऐसी क्लासेस हैं जो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं, जहां से क्वेश्चंस आने ही आने हैं। ठीक है, तो इसमें स्टार्ट करते हैं। जो मेरे नए दोस्त हैं जो मुझे नहीं जानते, मैं अपना परिचय दे देता हूं। मेरा नाम Lalit Yadav है और मैंने डबल एमए किया है लोक प्रशासन राजनीति विज्ञान से, दोनों विषयों <clears throat> से मैंने डबल एमए किया है। साथ ही मैं गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूं, अपनी यूनिवर्सिटी में फर्स्ट पोजीशन पर रहा हूं। बीएड किया है, सीटेट क्वालिफाई है, एमफिल किया है, एमफिल में भी मैं गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूं अपनी यूनिवर्सिटी में फर्स्ट पोजीशन पर। पीएचडी अभी ऑलमोस्ट चल रही है, खत्म होने वाली है। जेआरएफ मेरा क्वालिफाई है, लोक प्रशासन और राजनीति विज्ञान दोनों विषयों से मैं जेआरएफ क्वालिफाइड हूं। आप सब अगर मेरे से पर्सनली जुड़ना चाहते हैं या यूपीएससी के नोट्स चाहते हैं फ्री में, कंप्लीट पीडीएफ हिंदी लैंग्वेज में भी इंग्लिश लैंग्वेज में भी, ठीक है, तो ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। इस टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। यहां पर आपको सारी फ्री पीडीएफ अवेलेबल हो जाएंगी। टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। फिर से बोलता हूं, unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। सारी पीडीएफ मिल जाएंगी, मेरी टीम का नंबर भी मिल जाएगा, मेरी टीम से बात भी कर पाओगे डिटेल में। Subscription से रिगार्डिंग कोई बात करना है वो भी आपको वहां पर डिटेल मिल जाएंगी। क्लास कब होगी, कितने बजे होगी, उसकी सारी इंफॉर्मेशन आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो इस टेलीग्राम चैनल का नोटिफिकेशन जरूर ऑन करके रखिए, क्योंकि इसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन, इंपॉर्टेंट चीजें ही डाली जाती हैं जो आपके काम की हैं। बाकी जो सीरियस कैंडिडेट हैं, जो एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं और चाहते हैं कि भाई हम एग्जाम क्रैक करें और पूरे एक लिमिटेड टाइम में सही डायरेक्शन में स्टडी करें, तो आप unacademy का Subscription ले सकते हैं unacademy का ऐप डाउनलोड करके। और इंडिया के सारे टॉपर्स, मैक्सिमम टॉपर्स पिछले तीन साल से unacademy से ही हैं, जिन्होंने यहां पर एडमिशन लेकर के भी पढ़ाई की है। ठीक है, और हम सभी पूरे टीचर्स की, सब टीचर्स की टीम मिलकर के आपके लिए यहां पर क्लासेस लेती है। तो हम सभी की क्लासेस आपके लिए अवेलेबल रहेंगी। आप जब ज्वाइन करेंगे तो सभी टीचर्स की क्लास मिलेगी आपको। मैं एक चीज में हेल्प कर सकता हूं, हेल्प क्या है वो चीज समझिए। देखिए, एक रेफरल कोड होता है एडमिशन लेते टाइम, Subscription लेते टाइम लगाने के लिए। ये रेफरल कोड याद कीजिए आप सब लोग, L Y L I V E. ये छह जो है ना छह लेट, इन शब्दों को याद कर लीजिए, इन छह शब्दों को, ठीक है, इन छह अल्फाबेट्स को L Y L I V E, इसको हम कोड टू सक्सेस बोलते हैं, मैजिकल कोड भी बोलते हैं। इसका रीजन क्या है वो उसमें समझ जाता हूं, सफलता का कोड क्यों बोलते हैं। एक तो आप जब भी कोर्स लेंगे तो यहां पर कोड लगाएंगे L Y L I V E, तो फीस में डिस्काउंट हो जाएगा। जो भी ऑफर चल रहा होगा वो ऑफर आपको मिल जाएगा L Y L I V E apply करने पर। सभी तरीके के कोर्सेज पर यह लगेगा L Y L I V E, जैसे भी कोर्स पर लगाना चाहो आपको लग जाएगा, एप्लीकेबल हो जाएगा। दूसरी चीज, सारे टीचर्स की क्लास मिल जाएंगी। तीसरी चीज, लाइव और रिकॉर्डेड दोनों सेशन एक साथ मिलेंगे, अपनी मर्जी से जो देखना चाहो देख सकते हो। चौथी चीज, हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्लासेस मिलेंगी, आप हिंदी में भी देख लो, इंग्लिश में भी देख लो, आपकी मर्जी है, सारी क्लासेस का एक्सेस रहेगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो इसको सफलता का कोड बनाती है वो है पर्सनल गाइडेंस। मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को पर्सनली गाइड करता हूं, वन ऑन वन गाइड करता हूं, एग्जाम पास होने तक गाइड करूंगा आपको, कभी भी किसी भी चीज में कोई प्रॉब्लम लाइफ में नहीं आएगी अगर आप ये रेफरल कोड अप्लाई करके कोर्स लेते हैं। कोड का नाम याद रखिएगा एल वाई लाइव, इसको लगाइएगा तो आपको पूरी प्रॉपर हेल्प मिलेगी, पूरी प्रॉपर गाइडेंस जो है वो आपको मिलती चली जाएगी। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। Iconic कोर्स थोड़ा ज्यादा बेटर होता है, उसमें आप टीचर से डायरेक्टली वन ऑन वन बात करके सवाल जवाब कर सकते हो, डायरेक्ट सवाल जवाब करके बात कर सकते हो, आपको सारी बुक्स मिल जाती हैं। ट्वेंटी बुक्स का सेट है unacademy पर, ट्वेंटी बुक्स का सेट है जो आपको मिलता है, वो Iconic कोर्स के साथ फ्री मिलेगा, आपके घर पर पहुंचा दिया जाएगा, जिस भी लैंग्वेज में आप कहोगे, हिंदी में भी इंग्लिश में भी। मेंस की आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस उसमें रेगुलर बेसिस पर होती है। तो Iconic कोर्स जो है वो सबसे ज्यादा बेटर है, इसको आप देखिएगा, ठीक है, वहां पर आपको सारी की सारी चीजें मिल जाएंगी। एक और हेल्प जो मैं अपने सारे स्टूडेंट्स की कर सकता हूं, मेरे जितने भी दोस्त जो फाइनेंशियली थोड़े से वीक हैं लेकिन पढ़ना चाहते हैं, एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं, मैं आप सबके लिए एक चीज कर सकता हूं कि आप जब भी unacademy पर Subscription लेना चाहें आप मेरे से कॉन्टेक्ट कीजिए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। टेलीग्राम चैनल पर मेरी टीम का नंबर है, उनसे कॉन्टेक्ट कीजिए, मैं आपकी पूरी की पूरी फीस सबमिट करा करके आपका एडमिशन करा दूंगा। यानी कि unacademy के कोर्स की जितनी भी फीस है वो मैं अपनी गारंटी पर एजुकेशन लोन के माध्यम से आपकी पूरी फीस भरवा दूंगा, आपका एडमिशन करवा दूंगा, ठीक है। अब उसके बाद आपको महीना महीना करके मंथली बेसिस पर वो पैसा वापस करना पड़ेगा और बहुत ही कम ईएमआई में एक साथ बहुत ज्यादा पैसा नहीं देना पड़ता। और उसके ऊपर ना तो कोई एक्स्ट्रा चार्ज लगता है, ना ही कोई ब्याज है, इंटरेस्ट वगैरह कुछ नहीं है, कोई हिडन चार्ज कुछ नहीं, जितनी फीस है उतनी ही लौटानी है, और वो भी आसान आसान किस्तों में। इसकी गारंटी मैं ले लूंगा, आपको जो एजुकेशन लोन मिलने वाला है वो मेरी गारंटी पर आपको मिल जाएगा। तो उसके लिए आप मेरी टीम से कांटेक्ट कर लीजिए, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम चैनल पर टीम का नंबर है unacademy की ऑफिशियल टीम का। टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला।
फिर से बोलता हूं, unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, जाइए ज्वाइन कीजिए, टीम से कॉन्टेक्ट कीजिए। अगर आपको एडमिशन से पहले मेरे से बात करनी है तो उनको बोलना, वो मेरे से भी आपकी बात करा देंगे डायरेक्टली। और ये ध्यान रखिएगा, टीचर से डायरेक्ट बात होना ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। अगर डायरेक्ट बात होती है तो उसका मतलब वो आपको गाइड कर सकते हैं, प्रॉपर हेल्प कर सकते हैं। मैं गाइड करता हूं, मैं डायरेक्ट बात करता हूं। बहुत कम ही लोग मिलेंगे जो अपने स्टूडेंट्स को पर्सनली टाइम देते हैं। तो अगर आपको प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस चाहिए तो आप संपर्क कर लेना। टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। और रेफरल कोड याद रखिएगा, यही अप्लाई होगा, LYLIVE। इसी कोड से मैं आपकी गारंटी श्योरिटी ले पाऊंगा, आपकी हेल्प कर पाऊंगा। रेफरल कोड याद रखिएगा LYLIVE, ठीक है। चलिए, बाकी टेस्ट सीरीज, एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है, हर हफ्ते एक नया बैच स्टार्ट होता है। इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर्स, बढ़िया बढ़िया टीचर्स की क्लासेस आपको मिलेगी। आप बहुत सारे बुक्स को भी आप जो खरीदना चाहते हो तो अलग से बुक्स भी खरीद सकते हो, unacademy कॉम्बैट प्ले करके आप स्कॉलरशिप जीत सकते हो। चलिए तो क्लास स्टार्ट करते हैं राज्य विधानमंडल की। हाँ जी, तो एक बार हालचाल पूछ लेते हैं फिर स्टार्ट करेंगे। कैसा है भैया आपका हालचाल? सब लोग ठीक हैं, सब लोग बढ़िया हैं, बेहतरीन हैं? हाउस द जोश? जोश कैसा है भाई? हाउस द जोश? देखिए क्लासेस रेगुलर होती हैं, दो टाइम है अपनी क्लास के, एक सुबह के नौ बजे, एक रात के नौ बजे, nine A M and nine P M, दो टाइम पर क्लास रहेंगी, रेगुलर रहेंगी। और अभी m laxmikanth का रिवीजन परसों खत्म हो जाएगा, उसके बाद मैं आपके लिए एनसीईआरटी शुरू कर दूंगा। एक आंसर आना चाहिए आपको, हाई सर। कुछ का हाई है, कुछ का लो है, कुछ लोग आंसर देने में अभी बिलीव नहीं करते हैं, वो तभी बिलीव करेंगे जब उनका सोना बाबू आएगा, तब बात करेंगे, ठीक है। चलिए तो आज स्टार्ट करते हैं भाई राज्य विधानमंडल, State Legislature. कई सारे वर्ड्स हैं, कई सारी टर्मिनोलॉजीज हैं जिनको लेकर के बहुत सारे लोग कंफ्यूजन में होते हैं कि भैया ये होता क्या है, विधानमंडल क्या है, विधानसभा क्या है, विधान परिषद क्या है, संसद क्या है, लोकसभा राज्यसभा क्या है। इन सबसे एक बार मैं पहले आपको परिचित करा देता हूं, एक तुलनात्मक वो बना करके, एक डायग्राम बना करके, फिर हम क्लास को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। फिर इसके बाद चीजों को देखते हुए चलेंगे। और ये ध्यान रखना, केवल इंपॉर्टेंट चीजों पर ही डिस्कस करेंगे, काम की बातों पर ही डिस्कशन करेंगे, सभी चीजों पर नहीं करेंगे। अगर आपको बहुत डिटेल से पढ़ना है, लाइन बाय लाइन पूरी laxmikant जाननी है, तो वो मैं ऑलरेडी यूट्यूब पर करवा चुका हूं, उनको देख लेना। उसमें लगभग दस घंटे में मैंने राज्य विधानमंडल करवाया था। आज कोशिश रहेगी कि दो से ढाई घंटे में केवल काम काम की चीजों पर डिस्कस करते हुए एग्जाम ओरिएंटेड क्लास रखेंगे, जिससे कि एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, खास करके एमसीक्यू टाइप वाले क्वेश्चंस, ठीक है। तो लाइक शेयर करते आ जाना मेरे दोस्त जितने भी हैं, लाइक शेयर जरूर कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, मेरी टीम से बात कीजिए, वहां से सारी डिटेल मिल जाएंगी जो डिटेल आप चाहते हो। टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। तो देखिए जी, हम स्टार्ट करते हैं। आपने एक नाम सुना होगा बहुत बार, सरकार के तीन अंग होते हैं, आपने नाम सुना कार्यपालिका, आपने नाम सुना विधायिका, आपने नाम सुना न्यायपालिका। तो कार्यपालिका का आप पढ़ चुके हैं, मैंने राज्यपाल और राष्ट्रपति दोनों चैप्टर करवाए, प्रधानमंत्री, उप प्रधानमंत्री, वो भी मैंने उसमें समझाया था आपको कि क्या होते हैं। ऐसे ही मुख्यमंत्री, मंत्रिमंडल, मंत्री परिषद, इन सब के बारे में समझाया। वो सब होते हैं, वो सारी की सारी चीजें होती हैं कार्यपालिका के अंदर। न्यायपालिका में कौन कौन होते हैं? सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट। मैं एक बार समझा देता हूं। देखिए, जब भी हम बात करते हैं ना सरकार को, मैं एक बार कुछ स्लाइड्स ऐड करता हूं तो आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा। यहां पर आ, स्लाइड ऐड करके हम चलते हैं ना, तो आपके लिए कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें मैं कर पाऊंगा। दो स्लाइड ऐड कर लेता हूं ताकि आपके लिए थोड़ा मैं बेसिक से चीजें करा दूं और बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको समझ में आ जाएं। टर्मिनोलॉजीज को समझना जरूरी है। सबसे पहले हम बात करते हैं सरकार। तो सरकार के हम तीन अंग देखते हैं, ठीक है। इसके तीन अंग होते हैं। एक जिसको आप बोलते हैं कार्यपालिका, ठीक है जी, कार्यपालिका। एक जिसको हम बोलते हैं विधायिका, और एक जिसको हम बोलते हैं न्यायपालिका, न्यायपालिका, ठीक है मेरे दोस्त। देखिए, कार्यपालिका को भी हम दो हिस्सों में विभाजित करते हैं, दो भागों में बांटते हैं। कौन से दो भाग हो गए? इसको हम बांटते हैं राज्य और केंद्र, ठीक है। इसको हम बोलते हैं केंद्र कार्य, केंद्रीय कार्यपालिका और राज्य की कार्यपालिका, ठीक है जी। अब केंद्रीय कार्यपालिका और राज्य की कार्यपालिका मैंने जस्ट आपको अभी अभी करवाया था कुछ दिन पहले ही, लेकिन फिर से मैं बता देता हूं। केंद्रीय कार्यपालिका में कौन होते हैं? राष्ट्रपति होते हैं, ठीक है मेरे दोस्त। दूसरे जो हैं वो उपराष्ट्रपति होते हैं। तीसरे जो होते हैं प्रधानमंत्री होते हैं। चौथे जो होते हैं फोर्थ, वो उनको हम बोलते हैं मंत्री परिषद, मंत्री परिषद होता है। और पांचवा जो होता है उसको बोलते हैं महान्यायवादी। ये हो जाती है केंद्र की कार्यपालिका, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव, इंग्लिश में इसको एग्जीक्यूटिव कहा जाता है, ठीक है। राज्य की कार्यपालिका मैंने करवाया है आपको राज्यपाल वाला चैप्टर, इससे पहले जो चैप्टर थे राज्यपाल का, तो उसमें आप देखेंगे तो एक राज्यपाल होते हैं कि राज्य की कार्यपालिका में, दूसरे मुख्यमंत्री होते हैं, सीएम होते हैं, ठीक है। तीसरे जो हैं वो इनकी भी मंत्री परिषद होती है, और चौथे जो होते हैं ये होते हैं महाधिवक्ता, महाधिवक्ता।
ठीक है जी। यहां पर उपराज्यपाल जैसा पद राज्य में नहीं होता है। हां, अगर हम बात करते हैं यूनियन टेरिटरीज, केंद्र शासित प्रदेश, तो वहां पर देखने को मिलता है। तो ये राज्य की कार्यपालिका होगी, ये केंद्रीय कार्यपालिका होगी। विधायिका के ऊपर हम चर्चा करेंगे तो विधायिका मैं यहां पर लिख नहीं रहा हूं क्योंकि अग, इस अगली स्लाइड में हम विधायिका के ऊपर ही चर्चा करने वाले हैं। न्यायपालिका की अगर हम बात करते हैं तो ये इंटीग्रेटेड है, एकीकृत है, एकीकृत व्यवस्था है। इसमें क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट, इसके नीचे आप देखोगे हाई कोर्ट, सभी राज्यों के हाई कोर्ट के नीचे आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या सेशन कोर्ट उनको बोल सकते हैं। इसके नीचे अगर आप देखोगे तो विलेज कोर्ट आपको मिलेंगे, ठीक है, विलेज कोर्ट के साथ साथ फैमिली कोर्ट आपको मिलेंगे। आपको यहां पर और भी अगर हम बात करते हैं लोक अदालत, ये आपको देखने को मिलती है, ग्राम न्यायालय, ये सारे का सारा स्ट्रक्चर जो है न्यायपालिका का देखने को मिलता है। आज की क्लास में जो टॉपिक है जिस पे हम चर्चा करेंगे वो है विधायिका। और विधायिका को भी हम दो हिस्सों में बांटते हैं, केंद्र और राज्य, केंद्र व राज्य, ठीक है जी। इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। केंद्रीय विधायिका को हम देख चुके हैं संसद वाले चैप्टर में, पार्लियामेंट वाले चैप्टर में। आज राज्य की विधायिका के ऊपर चर्चा होगी, तो विधायिका को देख लेते हैं हम, ठीक है जी। अब यहां पर टाइटल डाल देते हैं विधायिका, legislature. अब इन तीनों अंगों को भी समझ लीजिए क्या मतलब था, ये क्या काम करते हैं। इसका काम होता है कानून बनाना। जो रूल रेगुलेशन, नियम कानून जो बनाए जाते हैं, निर्धारित किए जाते हैं, वो ये बनाती है विधायिका, legislature. इन कानूनों को लागू करना है, लोगों से मनवाना है, उनसे काम करवाना है, ये काम करती है कार्यपालिका, इसको बोलते हैं एग्जीक्यूटिव। और अगर ये दोनों संविधान के अनुसार काम कर रहे हैं कि नहीं, इनके कानून, इनके आदेश संविधान के अनुसार है कि नहीं, लोगों को न्याय मिल रहा है कि नहीं, ये सारा काम देखने की जिम्मेदारी होती है न्यायपालिका की। तो ये तीन अलग अलग अंग हैं। अब हम कानून निर्माण वाले अंग की बात करते हैं। विधायिका को हम दो हिस्सों में लेकर के चलेंगे, एक केंद्रीय विधायिका, ठीक है, एक केंद्रीय विधायिका और दूसरी राज्य की विधायिका, राज्य की विधायिका, ठीक है जी। बड़े ध्यान से समझना। केंद्रीय विधायिका मैं करवा चुका हूं, इसलिए फिर भी मैं आपको समझा देता हूं। केंद्र की विधायिका जो होती है इसको हम बोलते हैं संसद, इसको हम बोलते हैं संसद, पार्लियामेंट। अब संसद में कौन कौन होते हैं? संसद के तीन अंग होते हैं। एक जिसको हम बोलते हैं लोकसभा, ठीक है जी, दूसरा जिसको हम बोलते हैं राज्यसभा, राज्यसभा, और तीसरा अंग जो है उसको हम बोलते हैं राष्ट्रपति। ये तीनों मिलकर के केंद्र की विधायिका बनाते हैं, यानी कि संसद, पार्लियामेंट जो है वो यहां से बनता है। तो ये पार्लियामेंट की संरचना हो गई। अब इसमें लोकसभा जो है ये निम्न सदन होता है, निम्न सदन। राज्यसभा जो है ये उच्च सदन होता है।
ठीक है जी, ये यहाँ के जो लोग हैं वो सीधे निर्वाचित होते हैं, ये अप्रत्यक्ष तौर पर निर्वाचित होते हैं। सेम ऐसा का ऐसा ढांचा राज्य के स्तर पर भी है, जिसकी चर्चा हम इस टॉपिक में करेंगे राज्य विधानमंडल के अंदर। तो राज्य की जो विधायिका होती है ना, उसको बोला जाता है विधानमंडल, इसको बोला जाता है विधानमंडल। ठीक है जी, विधानमंडल इसको कहा जाता है। आपको कईयों को कई बार समस्या होती है ना कि सर विधानमंडल क्या है, विधानसभा क्या है, विधान परिषद क्या है। तो जैसे केंद्र के स्तर पर संसद होता है, ऐसे ही राज्य के स्तर पर जो विधायिका है उसको हम बोलते हैं विधानमंडल। अब इस विधानमंडल के तीन अंग होते हैं, ठीक है। मैक्सिमम की अगर हम बात करें तो पहला जो अंग है वो होता है विधानसभा। विधानसभा जिस तरीके से केंद्र में लोकसभा होती है, बिल्कुल सेम एज इट इज राज्य में विधानसभा होती है। इसका मतलब इसको हम बोलते हैं निम्न सदन, प्लस में यहां पर सीधे निर्वाचित उम्मीदवार, सीधे निर्वाचित उम्मीदवार जो हैं वो इलेक्ट होकर के जाते हैं, सरकार यहीं बनती है। दूसरा सदन जो है उसको हम बोलते हैं विधान परिषद, ठीक है, विधान परिषद उसको कहा जाता है दूसरे सदन को। जैसे राज्यसभा है इसके ही जैसा, हालांकि शक्तियों में कम है, लेकिन इसके ही जैसा मिलता जुलता सदन उसको हम बोलते हैं विधान परिषद, और इसको हम बोलते हैं उच्च सदन, उच्च, और प्लस यहां पर अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्य होते हैं, डायरेक्टली इलेक्शन नहीं होता है। जैसे केंद्र में राष्ट्रपति होते हैं संसद के अभिन्न अंग, ऐसे ही राज्य में राज्यपाल होते हैं, गवर्नर होते हैं। ये तीनों मिलकर के विधानमंडल बनाते हैं। अब केंद्र के लेवल पर यह चीज समझना, सेंटर के लेवल पर लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति तीनों का होना अनिवार्य है, मैंडेटरी है, तभी वहां की संसद वो कहलाएगा। लेकिन यहां पर आपको समझना है कि विधानसभा, विधान परिषद और राज्यपाल, इन तीनों में से जो ये विधान परिषद है, जो उच्च सदन है, इसका होना अनिवार्य नहीं है। ठीक है, इसका होना अनिवार्य नहीं है, अनिवार्य नहीं है। ये हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। जो बड़े राज्य हैं वो बना भी लेते हैं, नहीं भी हो सकता, ठीक है। लेकिन आमतौर पर अगर हम अंग की बात करेंगे तो ये तीनों अंग होते हैं। भारत में छह राज्यों में विधान परिषद है, बाकी बाईस राज्यों के अंदर आपको विधानसभा और राज्यपाल, इन दोनों की संरचना मिलेगी, जिसको हम विधानमंडल बोलते हैं। तो मान करके चल रहा हूं आपको क्लियर हुआ होगा कि विधानमंडल क्या होता है, विधानसभा क्या है, विधान परिषद क्या है और राज्यपाल। तो ये एक स्ट्रक्चर है जो केंद्र और राज्य के संदर्भ में बीच में आपने देखा। अब हम चर्चा करेंगे इसकी, इसके ये दोनों अंगों की चर्चा करेंगे, विधानसभा, विधान परिषद, राज्यपाल की चर्चा हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 33 शुरू करते हैं। आर्टिकल 168 से 212 तक विधानमंडल का जो संगठन है, गठन है, इन सब के बारे में, चीजों के बारे में यहां पर डिस्कस किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप वो कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट लगा सकते हैं। ये आर्टिकल आपको इन पता होना चाहिए, इनमें से जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो भी मैं करवाता हुआ चलूंगा। चलिए, तो सबसे पहले हम बात कर रहे थे गठन कैसे होता है।
सबसे पहली चीज, भारत के संविधान में जब राज्यों के लिए विधायिका की बात की गई तो सभी राज्यों के लिए एक जैसी विधायिका बनाने का प्रावधान नहीं रखा गया। वो राज्यों के ऊपर छोड़ दिया गया कि राज्य अगर चाहें तो वो अपने विधायिका को दो सदनीय विधायिका भी बना सकते हैं या एक सदनीय विधायिका भी बना सकते हैं। तो अधिकतर राज्यों ने एक सदनीय विधायिका को ही अपनाया है, यानी कि वहां पर केवल विधानसभा है जो लोगों के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होती है। लेकिन कुछ ऐसे भी राज्य हैं जो बड़े राज्य हैं, उन्होंने अपने यहां पर विधान परिषद का भी गठन किया है। ठीक है, अधिकतर राज्यों में एक सदनीय व्यवस्था है जबकि कुछ में द्विसदनीय है। अगर हम बात करते हैं तो विधानमंडल में कौन-कौन शामिल होते हैं ये मैंने आपको बता दिया, राज्यपाल, विधान परिषद, विधानसभा। ठीक है, विधानसभा जो है, विधान परिषद जो है वो उच्च सदन होता है, विधानसभा निचला सदन होता है, ये मैंने आपको पहली स्लाइड में कंप्लीट करा दिया। ठीक है जी, अब बात कर लेते हैं कि विधान परिषद जो है वो किस तरीके से बनती है। बहुत ही ध्यान से समझना। आमतौर पर विधान परिषद जो है वो एक बहुत ही शक्तिहीन सदन है। उसकी तुलना राज्यसभा से जरूर की जाती है, लेकिन राज्यसभा बहुत पावरफुल है। कुछ दो तीन मामलों को छोड़ दें तो राज्यसभा लोकसभा के बराबर शक्तियां रखती है केंद्र के स्तर पर। लेकिन अगर राज्य में आ जाएं तो राज्य की जो विधान परिषद है वो राज्य की विधानसभा के मुकाबले कहीं पर भी टिकती दिखाई नहीं देती है। वो एक बिल्कुल उसको हम सफेद हाथी के जैसा सदन कह सकते हैं जो कि दिखाई नहीं देता, जिसकी कोई शक्ति नहीं है। आमतौर पर विधान परिषद का गठन जो है वो ये आलोचक जो है, क्रिटिक्स जो है, वो ये कहते हैं कि विधान परिषद उन राजनीतिज्ञों के लिए बनाई जाती है जो आम चुनाव में जनता के द्वारा जीत करके नहीं आ पाते हैं। उनकी राजनीतिक तुष्टिकरण, उनकी संतुष्टि करने के लिए विधान परिषद बनाई जाती है, ताकि अगर लोगों ने उनको चुना नहीं तो उसके बावजूद वो विधान परिषद की सहायता लेकर के राजनीति में बने रहें। और जब इनकी शक्तियों की हम तुलना करेंगे तो आपको पता चलेगा कि विधानसभा और विधान परिषद की शक्तियों में जमीन आसमान का अंतर है। उनके ऊपर हम बाद में आएंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि विधान परिषद बनती कैसे है। ठीक है, विधान परिषद बनाना एक वैकल्पिक व्यवस्था है, यानी कि किसी भी राज्य के लिए, सभी राज्यों के लिए अनिवार्य नहीं है, मैंडेटरी नहीं है कि भैया वो बनानी ही बनानी है। ठीक है जी, आप सब लोग हाउस द जोश एकदम आंसर दीजिए हाउस द जोश का, और लाइक शेयर करते चले जाएं अपने सारे दोस्तों के साथ। शेयर जरूर करा करें क्लास को, जितना शेयर करेंगे उतना ज्यादा चीजें लोगों तक पहुंचेंगी। फ्री एजुकेशन, कम से कम जो क्वालिटी की चीजें आपको पढ़ा रहे हो वहां पर पहुंचते हुए चली जाएंगी। तो विधान परिषद जो है, अगर हम बात करते हैं तो इसका गठन करने की और इसको विघटित करने की पावर जो है ना संसद के पास है, पार्लियामेंट के पास है। अब आपको लगेगा सर विधान परिषद तो राज्य में बनाई जाती है, लेकिन इसको विघटित किया जा रहा है कहां पर? संसद के द्वारा। बनाया भी किसके द्वारा? संसद के द्वारा। अंतिम शक्ति पावर जो है वो संसद को ही दी गई है।
आर्टिकल 169 एक अनुच्छेद है कॉन्स्टिट्यूशन में जिसको हम बोलते हैं आर्टिकल एक सौ उनहत्तर, 169। इसके अंदर विधान परिषद के गठन और उसके उत्साह, उसको हटाने का प्रावधान है। बड़ा ही सिंपल सा तरीका है। क्या होगा इसके लिए, मान लेते हैं कि कोई राज्य है, वो राज्य विधान परिषद को बनाना चाहता है, तो उस राज्य की जो विधानसभा है ना, वो विधानसभा को क्या करना पड़ेगा, इस विधानसभा को पहले एक प्रस्ताव पास करना पड़ेगा, ठीक है, और यह प्रस्ताव दो तिहाई बहुमत से होगा, ठीक है जी। अगर विधान परिषद बनाना है तो पहले मान लेते हैं, एक एग्जाम्पल से ले लेते हैं कि यहां पर विधान परिषद बनाने की कोशिश कर रहे हैं राजस्थान, फॉर एग्जाम्पल ले लेते हैं कि राजस्थान की जो राज्य विधानसभा है वो पहले एक प्रस्ताव पारित करेगी, दो तिहाई बहुमत से पारित होना चाहिए कि हाँ भाई हम विधान परिषद बनाना चाहते हैं। जब ये पारित हो जाएगा तो उसके पारित होने के बाद इसको भेजा जाएगा संसद में, संसद के पास। अब संसद के दोनों सदन यानी कि लोकसभा और राज्यसभा, इन दोनों से ही साधारण बहुमत से, सिंपल मेजोरिटी, अगर साधारण बहुमत से ये पास हो जाता है तो फिर क्या है, विधान परिषद जो है वो बन जाएगी, परिषद का गठन हो जाएगा, ठीक है जी। ये प्रावधान है। उसमें कितने सदस्य होंगे, एग्जैक्ट नंबर ऑफ जो है विधान परिषद के जो मेंबर्स हैं वो भी संसद ही डिसाइड करेगी, वो बताएगी कि भैया इतने सदस्य होंगे इसमें, ठीक है। तो ये हो गया बनाने का तरीका। अब मान लेते हैं किसी राज्य में विधान परिषद ऑलरेडी है, जैसे उत्तर प्रदेश में है, तो उत्तर प्रदेश जो है अपनी विधान परिषद को हटाना चाहता है, तो उसके लिए क्या प्रक्रिया करेगा, सेम प्रक्रिया चलेगी। उत्तर प्रदेश की विधान परिषद पहले एक प्रस्ताव पास करेगी दो तिहाई बहुमत से कि हम विधान परिषद को हटाना चाहते हैं। वो प्रस्ताव संसद के पास जाएगा, संसद में ने अगर उसको साधारण बहुमत से पास कर दिया तो विधान परिषद समाप्त हो जाएगी। आजादी के बाद से आज तक भारत में कई सारे राज्यों ने विधान परिषद बनाई और कई सारे राज्यों ने अपनी विधान परिषद को समाप्त करवाया, ठीक है। संसद ने ये उनके लिए कार्य किया। वर्तमान समय में छह राज्यों में है। आंध्र प्रदेश की जो विधान परिषद है उसको हटाने की बातें चीजें चल रही हैं, लेकिन अभी मामला थोड़ा सा लटका हुआ है, ठीक है। छह कौन कौन से राज्य हैं वो मैं आपको बता देता हूं यहां पर, ताकि आपके लिए इजी हो जाए। अगर हम विधान परिषद, सेम इसमें वही चीज बताइए, पूर्ण बहुमत से अगर हम बात करते ना तो बहुमत और संसद के माध्यम से हो जाता है। अगर छह राज्यों की बात करते हैं जहां पर विधान परिषद है तो मैं आपको नाम बता देता हूं। विधान परिषद, जितने भी मेरे दोस्त हैं आप लोग कमेंट बॉक्स में बताते चले जाना, जो जो आप कहेंगे मैं वो लिखूंगा कि कौन कौन से हैं।
चलिए, आप में से जितने भी दोस्त हैं कमेंट बॉक्स में एक बार आंसर देना शुरू कीजिए, कौन कौन से हैं। कोई भी बिल्कुल पढ़ सकते हो यार, सारे लोग पढ़ सकते हो आप लोग। जल्दी से मैं आपका कमेंट देख रहा हूं कि कौन कौन से दोस्त बताएंगे, मैं आपका उस स्टेट का नाम लिखता हुआ चला जाऊंगा। जल्दी बताओ। क्या बात है, एक तो सबने बता दिया उत्तर प्रदेश, ठीक है, तो उत्तर प्रदेश मैं लिख देता हूं। और कुछ ने बिहार कहा तो बिहार भी ठीक है। कुछ दोस्त यहां पर महाराष्ट्र बोल रहे हैं तो महाराष्ट्र भी ठीक है। कुछ लोग यहां पर आंध्र प्रदेश भी बोल रहे हैं तो आंध्र प्रदेश भी ठीक है। दो स्टेट में सब लोग कंफ्यूजन है, वहां पर सब लोग फंसे हुए हैं, क्योंकि कुछ मैक्सिमम लोग कोई वेस्ट बंगाल बोल रहे हैं, कोई एमपी बोल रहा है, लेकिन कोई राजस्थान बोल रहा है, दोनों में ही नहीं है। कोई जम्मू कश्मीर बोल रहा है, जम्मू कश्मीर में भी नहीं है। तो जो दो स्टेट हैं वो एक ने किसी ने सही से आंसर दिया, वेरी गुड, एक ने कहा तेलंगाना, वो बिल्कुल ठीक है, और एक ने कहा कर्नाटक, वो भी बिल्कुल ठीक है। तो ये छह राज्य हैं जहां पर आपको दो सदनीय विधायिका देखने को मिलती है, यानी कि विधानसभा और विधान परिषद दोनों ही यहां पर रहेंगे। ठीक है जी, चलिए अब आगे चलते हैं, विधान परिषद को देख लेते हैं कि विधान परिषद कैसे बनाई जाती है, विधान परिषद का गठन कैसे होता है। सबसे पहले विधानसभा के प्रतिनिधियों को प्रत्यक्ष मतदान से वयस्क मताधिकार के द्वारा निर्वाचित किया जाता है। सिंपल सा तरीका है, राज्य जैसे लोकसभा के लिए चुनाव होते हैं ऐसे ही राज्य के लिए भी, राज्य की विधानसभा के लिए भी इलेक्शन होते हैं। उस इलेक्शन में आप सब लोग जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं, एलिजिबल कैंडिडेट का मतलब 18 प्लस, जो भी 18 प्लस वाले रजिस्टर्ड मतदाता हैं, वयस्क मत जो मतदाता है हमारे, वो सारे लोग क्या करते हैं, वोट डालते हैं। इलेक्शन होता है, इलेक्शन से पहले आपके सामने आते हैं ना बहुत सारे लोग, रैलियां निकालते हुए आएंगे, आपके गांव तक, आपके घर तक पहुंच जाएंगे, पैदल यात्रा करते हुए भी आपके घर के बाहर आएंगे। जैसे आप देखोगे आपको देखते हाथ जोड़ लेंगे, नमस्कार करेंगे, ठीक है, जैसे आप बोलोगे वो वैसे करेंगे। आपसे वोट के लिए कहेंगे कि हमें वोट देना, हम आपके विधायक के कैंडिडेट हैं, विधायक के प्रतिनिधि हैं, हमका ही वोट देने हैं, है ना। अगले जन्म हमका एमएलए ही कीजो, एक सीरियल आता था अगले जन्म हमें बिटिया ही कीजो। उनका सपना यही रहता है हमेशा कि अगले जन्म भी हमें एमएलए ही कीजो। उसको देख करके, क्योंकि वो इतनी पावरफुल पोस्ट होती है, उसके सहारे वो बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। वो आपके पास आएंगे, वोट मांगेंगे। आपने इस तरीके के माहौल हर कहीं देखा होगा, रैलियां देखी होंगी बड़ी बड़ी, कि उस रैली के अंदर गाड़ियों पे गाड़ियां जा रही हैं, बहुत सारी गाड़ियां जा रही हैं, ट्रैक्टर जा रहे हैं, भर भर के ट्रैक्टर, ट्रैक्टर की ट्रोलियां, उसमें लोग खड़े हैं, नारे लगा रहे हैं, हमारा नेता कैसा हो, है ना, राय जा, राय सिंह जैसा हो, है ना, किसी भी तरीके जो भी नेता अगर नाम निकाल दे उसी तरीके से, जैसे मान लो मैं खड़ा हूं तो मेरे लिए नारे लगे, हमारा नेता कैसा हो, Lalit Yadav जैसा हो। इस तरीके से आपने बहुत सारी रैलियां देखी होंगी। फिर उसके बाद क्या होता है कि एक दिन इलेक्शन का आता है, उस दिन आपको बुलाया जाता है कि हाँ भैया मतदान केंद्र पर आओ और वोट डाल करके चले जाओ। तो हम आप सब लोग और हम सब लोग प्रत्यक्ष मतदान से डायरेक्ट वोट करते हैं और वोट डाल करके इनको चुनते हैं। जिसके पास सबसे ज्यादा सीट होती है वो हमारे क्या बन जाते हैं, वो हमारे बन जाते हैं MLA, member of legislative assembly, यानी कि विधायक जी बन जाते हैं, विधायक साहब बन जाते हैं। इसी दिन से इनका रंग बदलना शुरू हो जाता है। कहते हैं ना गिरगिट की तरह रंग बदलना, तो इस दिन से रंग बदलना शुरू हो जाएगा। उसके बाद ये ये ऐसे विचित्र प्राणी होते हैं, इनमें से बहुत सारे कुछ अच्छे भी होते हैं जो आपकी मदद करते हैं, लेकिन अधिकतर जो व्यवहार में देखने में आया वो ऐसे प्राणी होते हैं जो चुनाव के बाद गायब हो जाते हैं। अगर आपको देखना नहीं कि इंसान गायब कैसे होता है, अदृश्य कैसे होता है, तो वो इलेक्शन के बाद देखना, जब आपने वोट दे दिया हो उसके बाद देखना कि आपका विजेता कैंडिडेट कहां गायब होता है। एक अलग सुपर पावर आ जाती है उसके पास, ठीक है, ये चीज रहेगा। अब इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं जो ये विधायक हैं, ये विधायक कहां जाते हैं, ये सारे के सारे विधानसभा में बैठते हैं। ये सबके सब लोग जिस जिस क्षेत्र से जो भी विधायक चुना जाएगा वो जाएगा विधानसभा में। विधानसभा में सारे लोग मिल करके एक साथ फिर चर्चा विचर्चा करके कानून व्यवस्था बनाते हैं, राज्य का शासन कैसे चलाना है, कौन सा कानून बनाना है, कौन सी नीति लानी है, कौन सी नीति नहीं लानी, कितनी नौकरियां देनी है, स्वास्थ्य को कैसे मजबूत करना है, शिक्षा को कैसे मजबूत करना है, इन सब चीजों पर वो चर्चा विचर्चा करते हैं। जैसे संसद के लोकसभा में होता है, ऐसे ही राज्य की विधानसभा में होता है, सेम चीज होती है। अब जो इंपॉर्टेंट चीज है वो मैंने आपको समझाई यहां पर, मैं यहां पर नाम लिख देता हूं। एक तो ये इंपॉर्टेंट है कि प्रत्यक्ष मतदान के तहत होता है, अगर नोट्स बना रहे हैं तो डालते हुए चले जाना। वैसे बाकी ये बने बनाए नोट्स ही हैं, बुक की जो इंपॉर्टेंट मेन मेन लाइंस जो है वही मैं लेकर के आया हूं, जो काम की नहीं थी उनको मैंने स्किप कर दिया है, जो केवल काम की चीजें हैं उन्हीं को हम डिस्कस कर रहे हैं। अब मुद्दा आ जाता है कि एक राज्य में कितने सदस्य हो सकते हैं विधानसभा में? क्या कोई लिमिटेशन सेट की गई है? तो हाँ, बिल्कुल सेट की गई है। अधिकतम जो है वो 500 हो सकते हैं और निम्नतम जो है वो 60 हो सकते हैं। ये हो गया मैक्सिमम और ये हो गया मिनिमम, ठीक है जी, इतने हो सकते हैं। और इसका निर्धारण कैसे होगा? उस राज्य की जनसंख्या के आधार पर होगा, उनकी पॉपुलेशन के आधार पर होगा कि उनकी कितनी पॉपुलेशन है। लेकिन अगर हम बात करते हैं तो ये जो निम्नतम है ना, इसके कुछ अपवाद हैं, इसके कुछ एक्सेप्शन हैं। अपवाद क्या है वो समझ लेना। अगर हम बात करते हैं तो वर्तमान समय में तीन ऐसे हैं, एक जिसको हम बोलते हैं गोवा, दूसरा जिसको हम बोलते हैं मिजोरम, तीसरा जिसको हम बोलते हैं सिक्किम, और एक केंद्र शासित प्रदेश जिसको हम बोलते हैं पुदुचेरी। पुदुचेरी। इनमें क्या है, इनको अपवाद रखा गया है, एक्सेप्शन रखा गया है। वर्तमान समय की अगर हम बात करें तो गोवा में 40 सीट है, मिजोरम में 40 सीट है, सिक्किम में 32 है, पुदुचेरी में 30 है। यानी कि सबसे कम जो है वो है पुदुचेरी में, ठीक है जी। ये एक्सेप्शन है, ये अपवाद है, 60 सीटों से कम के एक्सेप्शन है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहां से सवाल बन जाएगा। कई बार आपसे सवाल पूछ लिया जाएगा, बड़े ध्यान से सुनना, आप बस ये बताना कि ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है, ठीक है। या मैं आपको विकल्प देता हूं, एक सिंगल लाइनर क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन से राज्य में या भारत में निम्नांकित में से विधानसभा की सीटें सबसे कम विधानसभा की सीटें कौन से राज्य में है? ध्यान से समझिएगा, सबसे कम विधानसभा की सीटें कौन से राज्य में है? और आपका विकल्प दे दिया जाएगा A Arunachal Pradesh, B Sikkim, C Puducherry और डी गोवा। कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। चलिए सभी लोग जितने भी, थैंक यू यार, थैंक यू जिनको भी जो बता रहे हैं कि हमारे क्वेश्चन आए थे, क्वेश्चन आते हैं सारे के सारे, लेकिन बस मैं आप सबके सामने बाकियों की तरह ऐसे नहीं लेकर के आता, ये देखो मेरी क्लास से आया। भाई क्लास से तो आएगा ही, क्योंकि सिलेबस की चीज सबने पढ़ाई है तो क्लास से ही आएगा। मुद्दा ये नहीं है कि आया कि नहीं आया, मुद्दा ये है कि अगर किसी ने पढ़ाया तो वो तुम सोल्व कर पाए कि नहीं, क्या तुम उसका आंसर कर पाए कि नहीं। अगर तुम आंसर नहीं कर पाए तो इसका मतलब जो पढ़ाया वो व्यर्थ है, क्योंकि ये दावा तो हर कोई करेगा, हर कोई करेगा, कोई भी उठा लोगे ना यूट्यूब पर सब कहेगा मैंने जो पढ़ाया वहीं से आया, मैंने जो पढ़ाया। भाई सिलेबस पढ़ा रहे हो, बुक पढ़ा रहे हो तो वहीं से ही आएगा। यूपीएससी मैक्सिमम चीजें वहीं से पूछेगा। जो आपकी बुक्स हैं, जो टेक्स्ट बुक हैं, रेफरेंस बुक्स हैं, जो मैगजीन्स हैं, उनके अलावा कितने एक का दुक्का कुछ बाहर पूछ लेंगे, बाकी तो सारा वहीं से ही आना है। तो आपने हमने सबने वही तो पढ़ाया है, कुछ अलग थोड़ी, तो आना तो वहीं से ही है। तो उसको लेकर के दावा करना कि मैंने जो पढ़ाया वहीं से आया, मेरी क्लास से जो कराया वो आया, मैं तो इस तरीके से कभी नहीं करता हूं। उसका रीजन ये है, समझिए, सवाल तो वहीं से है, लेकिन मुद्दा यह है कि क्या मेरे स्टूडेंट जो हमारे छात्र हैं, छात्राएं हैं, क्या वो सवाल हल कर पाए, क्या आप वो क्वेश्चन कर पाए, क्या वो क्वेश्चन करके आपने प्री पास किया, क्या आपने वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करके क्या मेंस पास किया, क्या फाइनल सिलेक्शन हुआ? सबसे बड़ा मुद्दा यह है। जब तक वो मुद्दा नहीं, जब तक वो नहीं होता तब तक बाकी चीजें व्यर्थ की बातें, बेकार की बातें, वो सब आपको ऐसे बेवकूफ बनाने वाली बातें हैं। ठीक है, असली मुद्दा यह कि जब आप कामयाब हो जाएं, और वो कामयाब तब होगे जब आप सक्षम बनोगे उनको हल करने के लिए। अब आपके सक्षम होना ज्यादा जरूरी है, ना कि ये करना कि हमारे, मेरे से ये आ गया, मेरे से वो आ गया, मेरे से आ गया, सब लगे हुए उसे, मेरे से ये आ गया, मेरे से वो आ गया। भाई सबके आते हैं, कोई भी उठाकर ऐसे मैं भी मेरे पुरानी सारी क्लासेस का निकाल करके उठा करके दे दूंगा, देखो सारे पॉलिटी के सब क्वेश्चन यहीं से ही है, इंटरनल सिक्योरिटी के सब डायरेक्ट वहीं से ही है, सब डायरेक्ट दे देंगे। लेकिन मुद्दा तब तक है जब तक उनके छात्र छात्राएं पास नहीं हो जाते। तो मैं तो यही मानता हूं कि जब तक हमारे स्टूडेंट पास नहीं होते तब तक टीचर सफल नहीं है, टीचर असफल है। तो मैं अपने आप को अभी तक असफल ही मानता हूं, मैं अपने आप को उस लेवल पर नहीं ले जाता हूं, नहीं मानता हूं जितना बाकी और लोग हो सकता है मानते हो। उसका रीजन यह है कि अभी हाल फिलहाल में मेरा पढ़ाया हुआ कोई स्टूडेंट जब तक वो एग्जाम क्रैक नहीं करे और एग्जाम क्रैक करके जब तक वो टॉप हंड्रेड में नहीं आए, टॉप हंड्रेड के अलावा तो बहुत लोगों ने पास किया है, टॉप वन फिफ्टी के बाद, टॉप टू हंड्रेड के बाद बहुत लोगों ने पास किया है, स्टेट में तो दुनिया भर के रिजल्ट हैं, एसडीएम डीएसपी बहुत लोग बने। लेकिन मैं उस दिन आकर के बोलूंगा ये सारी चीजें जिस दिन टॉप हंड्रेड में कोई स्टूडेंट आएगा और उसने हमारी क्लास से क्वेश्चन उसने अटेम्प्ट किए होंगे पढ़ करके, वो सक्षम बना होगा, कैपेबल बना होगा। मेन चीज है कैपेबल बनना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है। तो जिस दिन आप कैपेबल बनोगे उस दिन हम कामयाब होंगे, उससे पहले कुछ भी हो जाए, चाहे कितना भी हो जाए, कोई वो एक टीचर की कामयाबी नहीं है। बाकी सब लोग पीठ थपथपा ले या ऐसे बरगला ले बच्चों को कि ये आया वो आया, कुछ नहीं। जब तक पास नहीं होते तब तक हम फेल हैं, क्योंकि आपके पास होने में बहुत सारे सब मैक्सिमम लोग हैं ना, आपकी असफलता का ठीकरा आपके ऊपर ही फोड़ देते हैं। सब लोग तक यार स्टूडेंट अगर सक्सेसफुल हो गया तो टीचर बोलेगा कि मैंने पास कराया, अगर फेल हो गया तो उसकी जिम्मेदारी नहीं लेंगे, उसके बोलेंगे वो तो अपनी गलती से फेल हुआ। लेकिन मेरा यह मानना है कि एक स्टूडेंट फेल होता है तो वो स्टूडेंट खुद ही नहीं, टीचर भी फेल होता है उसके साथ साथ। मैं फेल होता हूं, बहुत बार फेल होता हूं जब मेरे स्टूडेंट पास नहीं हो पाते, तो मैं उसकी बराबर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूं और मैं कोशिश करता हूं कि अगली बार हम और बेहतर करें ताकि मेरे स्टूडेंट पास हों। वो पास होंगे तो ही मैं भी पास होऊंगा। वो हम दोनों की म्यूचुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किसी एक की गलती से नहीं होता, दोनों का सामूहिक प्रयास होता है और दोनों की ही सामूहिक सफलता भी होती है, ठीक है। तो इस चीज पर आपको फोकस रखते हुए चलना है। चलिए आगे चलते हैं।
जब हमने बात की कि कौन से राज्य में सबसे कम सीटें हैं तो बहुत सारे लोगों ने पुडुचेरी का आंसर दिया, मैक्सिमम लोगों ने। लेकिन यहां पर आपको एक चीज समझने की आवश्यकता है, यूपीएससी के वर्ड्स समझिए। सवाल में पूछा गया कौन से राज्य में सबसे कम सीट है, स्टेट का नाम लिया गया, और जबकि पुदुचेरी जो है ये स्टेट तो है ही नहीं, ये तो यूनियन टेरिटरी है ना मेरे दोस्त, ये है केंद्र शासित प्रदेश। और उन्होंने पूछा है राज्य, तो राज्य में सिक्किम सबसे सही आंसर आएगा, ठीक। लेकिन अगर सवाल ऐसे आ जाए कि निम्नांकित में से कौन सी विधानसभा में सबसे कम सीटें हैं, तब आपको पुदुचेरी लगाना है। अगर उसमें स्टेट और यूनियन टेरिटरी डिफाइन नहीं कर रखा, केवल विधानसभा लिखा है या राज्य और विधानसभा दोनों, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दोनों एक साथ लिखे हैं, तो आपको पुदुचेरी करना है। केवल राज्य पूछे तो सिक्किम करना है, ठीक है जी। तो ये है मिनिमम स्ट्रेंथ। और इसके अलावा कई सारे राज्य और भी हैं नॉर्थ ईस्ट के, असम को छोड़ करके अगर हम देख लेना वहां पर साठ सीटें हैं। जैसे आप अरुणाचल देख लीजिए, आप नागालैंड देख लीजिए, ठीक है, आप वहां पर मणिपुर देख लीजिए, मेघालय देख लीजिए, त्रिपुरा देख लीजिए। असम को छोड़ करके बाकियों में आप देखोगे तो सीट सिक्सटी सीट्स मिलेंगी। ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट लगा रहा हूं क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनेगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए लेना चाहते हैं। अब इसके साथ साथ आपको सबसे ज्यादा वालों का भी पता होना चाहिए। सबसे ज्यादा की अगर हम बात करते हैं, मैक्सिमम की बात करते हैं, तो आप लोग कमेंट में बताइए सबसे ज्यादा कौन कौन से हैं नंबर वन और टू पर। चलिए मेरे सारे प्यारे दोस्त, मैं एक बार कमेंट बॉक्स आपके देख रहा हूं, मैं चाहता हूं वो सब लोग बताएं कि सबसे अधिक विधानसभा सीटों वाले राज्य कौन कौन से हैं, जल्दी से बताइए, कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। आपको सारे ना भी पता हो तो आपको तीन जरूर पता होना चाहिए, तीन जरूर पता होना चाहिए। तो अगर हम बात करते हैं, सबसे पहला जो है वो है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश। दूसरा जो है वो पश्चिम बंगाल, तीसरा जो है महाराष्ट्र। इनका नाम आपको मैं साइड में हो जाता हूं, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इन तीनों के बारे में आपको हमेशा पता होना चाहिए कि सबसे हाईएस्ट सीट वाले जो हैं यही हैं। उत्तर प्रदेश में चार सौ तीन है, पश्चिम बंगाल में दो सौ चौरानवे है, महाराष्ट्र में दो सौ अट्ठासी है। उसके बाद अन्य कई सारे राज्य आ जाते हैं जो कि आपको जानना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। टॉप तीन और नीचे के चार ये आपको पता होना चाहिए, बस काम आपका चल जाएगा। तो ये तो हो गया संख्या। अब बात कर लेते हैं विधानसभा के अंदर वर्तमान समय की अगर हम बात करें, पहले जो है ना विधानसभा में एक सदस्य नामांकित हो सकता था, नॉमिनेटेड मेंबर हो सकता था, जिसको हम बोलते हैं एंग्लो इंडियन कम्युनिटी का नॉमिनेटेड मेंबर। ठीक है जी। 104वां संविधान संशोधन हुआ, 104th अमेंडमेंट हुआ, उसके माध्यम से क्या कर दिया गया, एंग्लो इंडियंस के रिजर्वेशन को समाप्त कर दिया गया है। तो अब विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन का रिजर्वेशन नहीं है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि सभी विधानसभाओं में अब नामांकित सदस्य समाप्त हो गए, नॉमिनेटेड मेंबर्स का प्रावधान ही नहीं है। दो अपवाद, दो एक्सेप्शन यहां पर भी है। सिक्किम जो अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, ठीक है, इनडायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं, नॉमिनेटेड भी नहीं। तो सिक्किम और नागालैंड ये दो ऐसी विधानसभाएं हैं जिसके कुछ सदस्य जो हैं वो अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, यानी कि इनका सीधा इलेक्शन नहीं होता, जैसे कि पूरे देश की अन्य विधानसभाओं में डायरेक्ट इलेक्शन होता है, ऐसे नहीं होता। नॉमिनेटेड मेंबर्स जो था उनका प्रावधान समाप्त हो गया है एंग्लो इंडियंस का। अब विधानसभा में प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्य ही है, डायरेक्टली इलेक्टेड मेंबर्स हैं, लेकिन सब में हो ऐसा जरूरी नहीं है। दो विधानसभाएं ऐसी हैं जहां पर इनडायरेक्टली इलेक्टेड भी होते हैं, अप्रत्यक्ष रूप से भी चुने जाते हैं, वो है सिक्किम और नागालैंड। ये इंपॉर्टेंट है, इसको देख लीजिए। आपसे सवाल आ जाएगा कि निम्नांकित में से कौन सी विधानसभा के सदस्य अप्रत्यक्ष रूप से भी चुने जाते हैं, ऐसे सवाल दिया जाएगा तो आपको इन दोनों का नाम पता होना चाहिए, सिक्किम और नागालैंड। चलिए अब आ जाते हैं निर्वाचन किस तरीके से होता है, वो मैं आपको समझा ही चुका हूं कि निर्वाचन क्षेत्र निर्वाचन क्षेत्र होता है, प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है, पूरे राज्य को निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा जाता है। ठीक है, जैसे कि मान लेते हैं कि ये एक राज्य है, ठीक है, अब इस राज्य को इस तरीके से निर्वाचन क्षेत्रों में डिवाइड कर दिया जाएगा, इस तरीके से डिवाइड कर दिया जाएगा। ये एक दो तीन चार पांच छह सात, मान लेते हैं कि सात निर्वाचन क्षेत्र हो गए। और एक राज्य को निर्वाचन क्षेत्रों में कैसे डिवाइड किया जाता है, उसका बेस होता है जनसंख्या, पॉपुलेशन। जनसंख्या के आधार पर इनको डिवाइड किया जाता है। अब जनसंख्या के आधार पर कैसे डिवाइड करेंगे, कोशिश की जाती है कि मान लेते हैं कि एक जन राज्य की जनसंख्या एक लाख है, ठीक है, तो अगर इसके पांच निर्वाचन क्षेत्र हैं तो कोशिश ये की जाएगी कि हर निर्वाचन क्षेत्र में बराबर बराबर जनसंख्या आ जाए, इक्वल इक्वल जनसंख्या आ जाए। अगर पांच हैं तो देखो, इसको अगर एक लाख की जनसंख्या मान लेते हो कि ये इतना बड़ा राज्य है, लेकिन इसमें जनसंख्या केवल एक ही लाख है। अब इस राज्य में हो सकता है कि एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर रेगिस्तान हो या सूखा प्रभावित क्षेत्र हो या बहुत ज्यादा पहाड़ियों वाला क्षेत्र हो जहां पर हमेशा बर्फ ही गिरती हो, तो मान लेते हैं कि इसका एक क्षेत्र तो इतना बड़ा है, है ना, और इसके साथ जो है ये कुछ क्षेत्र हैं, ये इस तरीके से हैं, और इधर छोटे छोटे से कुछ क्षेत्र हैं इतने इतने। तो ऐसा भी हो सकता है क्षेत्रफल के आधार पर निर्वाचन क्षेत्र नहीं निर्धारित किए जाते, जनसंख्या के। हो सकता है कि इतने बड़े क्षेत्र के लिए केवल एक ही सीट हो, क्योंकि हो सकता है कि यहां पर रेगिस्तान हो या बर्फीली पहाड़ियां हो तो बहुत कम संख्या में लोग रहते हो, और यहां पर देख रहे हो कि एक इत्तू से क्षेत्र के लिए भी एक सीट है। इसका रीजन यह हो सकता है कि ये बहुत बड़ा शहरों वाला जिला हो, ऐसा क्षेत्र हो जहां पर बहुत शहर है, सिटीज हैं, रोजगार के साधन बहुत हैं, जिंदगी जीने के जो है बहुत अच्छी सुविधाएं, सुख सुविधाएं हैं, तो यहां पर ज्यादा संख्या में लोग रहते हैं, तो इनकी जनसंख्या ज्यादा है, तो कम क्षेत्र में एक सीट बन जाएगी। तो ऐसे क्षेत्रों में बांटा जाता है, इनको बोला जाता है निर्वाचक क्षेत्र। इन निर्वाचन क्षेत्रों में से हर निर्वाचन क्षेत्र से एक सदस्य जो है वो इलेक्ट होकर के विधानसभा में जाता है। ठीक है, क्लियर? चलिए, तो ये चीज होगी। अब बात कर लेते हैं रिजर्वेशन की। जैसे कि लोकसभा में आपने देखा कि संविधान ने अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया था, ताकि अनुसूचित जाति और जनजातियों के साथ जो भेदभाव पूर्व में हुआ था उसका जो एक तरीके से भरपाई भी किया जा सके और उनका सशक्तिकरण किया जा सके, ताकि वो जब सत्ता में होंगे तो उनकी बेहतरी ज्यादा बेटर तरीके से वो कर पाएंगे। ऐसा ही प्रावधान राज्यों की विधानसभा के लिए भी है। प्रारंभ में 10 वर्षों के लिए किया गया था, लेकिन बाद में 10-10 वर्ष करते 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 बढ़ाता चला गया है। अब 104वें संविधान संशोधन से 104th अमेंडमेंट से इसको 2030 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। ठीक है, अनुसूचित जाति और जनजाति के सदस्य जो भी रिजर्व्ड सीट हैं उनसे केवल अनुसूचित जाति और जनजाति के कैंडिडेट ही इलेक्शन लड़ सकते हैं। मान लेते हैं कि अनुसूचित जाति के लिए एक सीट आरक्षित है, तो उस सीट से केवल अनुसूचित जाति का ही कैंडिडेट इलेक्शन लड़ पाएगा। और जो सामान्य सीट है, जनरल सीट जिसको बोलते हैं या अनरिजर्व्ड सीट बोलते हैं, अनारक्षित सीट बोलते हैं, उस सीट से कोई भी व्यक्ति इलेक्शन लड़ सकता है, चाहे वो किसी भी जाति का हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन जब वोट डालने की बात आएगी तो वोट सभी लोग डालेंगे, सभी जातियों के लोग जो हैं वो वोट डालेंगे। अब आ जाते हैं विधान परिषद के गठन की। तो विधान परिषद का गठन का प्र, की प्रक्रिया तो मैंने आपको समझा दी थी, ठीक है। विधान परिषद की प्रक्रिया मैंने आपको समझा दी थी कैसे हुई थी कि विधानसभा जो है वो पहले एक प्रस्ताव पास करेगी। विधानसभा जो है ना ये एक क्या करेगी, प्रस्ताव पास करेगी। वो प्रस्ताव कहां जाएगा, वो संसद के पास जाएगा। संसद जो है इसको साधारण बहुमत से पास कर देगी, तो क्या बन जाएगी, विधान विधान परिषद जो है वो बन जाएगी। ये प्रक्रिया थी। अब मुद्दा यह है कि क्या इससे रिलेटेड भी मैक्सिमम और मिनिमम संख्या निर्धारित की गई है, अधिकतम और न्यूनतम संख्या क्या निर्धारित की गई है? तो जिसका आंसर आएगा बिल्कुल सही, न्यूनतम और आएगा, ठीक है, मिनिमम जो है वो रहता है। क्या होता है इसको समझिए। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि इसका इलेक्शन डायरेक्ट होता है कि इनडायरेक्ट। देखिए विधान परिषद जो है एक तरीके का, अगर उसको आप साधारण भाषा में बोलो तो एक तरीके का ऐसा सदन है जिसका कोई यूज नहीं है। वो एक तरीके से पॉलिटिकली, राजनीतिक तुष्टिकरण, ठीक है, या सत्ता प्राप्ति के लिए एक तरीके से बनाया गया सदन है और उसका कोई लेना देना नहीं है। तो उसका इलेक्शन जो है वो कभी भी डायरेक्ट नहीं होगा, हमेशा इनडायरेक्ट इलेक्शन होगा, अप्रत्यक्ष रूप से इलेक्शन होता है, ठीक है जी। अधिकतम संख्या जो है वो विधानसभा की एक तिहाई और न्यूनतम जो है वो चालीस होगी। इसका मतलब यह है, मान करके चलिए, समझिए बड़े ध्यान से कि कोई एक राज्य है, ठीक है, उस राज्य के अंदर डेढ़ सौ सीटें हैं विधानसभा की, ठीक, तो अगर इसके अंदर कोई विधान परिषद बनाई जाएगी तो वो अधिकतम उसकी सीट जो है पचास हो सकती है। पचास से कम रख सकते हो लेकिन ज्यादा नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये इसका एक तिहाई हो गया, वन थर्ड। इसका मतलब यह है कि हर राज्य में विधान परिषद की संख्या उसकी विधानसभा के ऊपर निर्भर करेगी। विधानसभा जितनी बड़ी उतनी बड़ी वहां की विधान परिषद होने की संभावना रहेगी। मिनिमम जो है वो चालीस होनी चाहिए, न्यूनतम जो है वो फोर्टी होनी चाहिए। ये इसका प्रावधान है, इसको देखना है। अब एग्जैक्ट अमाउंट, एग्जैक्ट नंबर कितना होगा वो संसद डिसाइड करेगा, पार्लियामेंट डिसाइड करके बताएगा कि एग्जैक्ट कितना है, ठीक है जी। चलिए अब आगे चलते हैं। आपने देख लिया इनकी निर्वाचन पद्धति बड़ी गजब की है। आप इनकी निर्वाचन पद्धति देखोगे ना आपको अजीब सा लगेगा, क्या रे ये कैसे, उसमें भी ऐसा पेंच डाला गया ना, आप देखना मैं बताता हूं क्यों। देखिए हमारे संविधान में एक प्रावधान है, हमारे संविधान में प्रावधान यह है कि कोई व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति, ध्यान से समझिए, भारत का कोई भी नागरिक क्या कर सकता है, वो बिना, बिना संसद ओब्लिक विधानमंडल, ध्यान से समझिएगा, विधानमंडल और संसद दोनों का सदस्य बन, सदस्य रहे, यानी कि बिना संसद का सदस्य रहे या बिना विधानमंडल का सदस्य बने, वो क्या बन सकता है? वो तीन चीजें बन सकता है। तीन चीजें क्या? एक तो पीएम बन सकता है, दूसरा मंत्री बन सकता है, और तीसरा राज्य के स्तर पर सीएम बन सकता है। वो अलग बात है, और भी बाकी चीजें बन सकता है, लेकिन हम राजनीतिक दृष्टिकोण से बात कर रहे हैं। अभी कोई कह रहा है कि सर पति तो बन सकता है, हाँ पति पत्नी प्रेमी प्रेमिका भाई बहन वो सब बन सकते हैं, माता पिता वो भी बन सकते हैं, सब बन सकते हैं, लेकिन हम यहां पर राजनीतिक रूप से बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये तीन पद जो हैं, यही तीनों पद सबसे खतरनाक पद हैं पूरे भारत की राजनीति में। सबसे पावरफुल, सबसे शक्तिशाली व्यक्ति अगर कोई है तो पीएम है, राज्य में सबसे शक्तिशाली व्यक्ति है तो सीएम है, और अलग-अलग विभाग, अलग-अलग मंत्रालय जो उनके हाथ में होता है, जो उनको संभालते हैं वो मंत्री होते हैं।
अब यही तो है सारे मोटे मलाईदार मजेदार पद, जहां पर एक बार पहुंच गए तो जन्नत जैसी फील आई, आपको लगेगा कि यार कि दुनिया में हम ही हैं, हमारे अलावा कोई और है ही नहीं, आपसे ज्यादा शक्तिशाली कोई है ही नहीं। अब यहां पर कौन जाता है? यहां पर ऐसे लोग जाते हैं जो इलेक्शन के माध्यम से जीत करके जाते हैं, बहुमत वाली सत्ता सरकार का हिस्सा होते हैं। अब कई बार क्या होता है भारत के अंदर, भारत में कोई व्यक्ति किसी सीट पर जीतेगा या हारेगा इस चीज की कोई गारंटी नहीं है। कितना भी बड़े से बड़ा नेता हो, कई बार वो भी मुंह की खाता है। जैसे आप देखते हैं ना विराट कोहली, सचिन तेंदुलकर बहुत बड़े बैट्समैन हैं, लेकिन वो भी कई बार पहली ही बॉल पर जीरो पर आउट हो जाते हैं। आप ये पूरा सही तरीके से भविष्यवाणी नहीं कर सकते कि हर मैच में सेंचुरी मारेंगे या हर बार वर्ल्ड कप जीतेंगे या हर बार मैन ऑफ द सीरीज मिलेगा, नहीं। ऐसे ही भारत की इलेक्शन पद्धति में होती है, कब कौन सी काया पलट किधर हो जाए कब कोई भरोसा नहीं है। कई बार क्या होता है, बड़े-बड़े नेता जिस सीट से जीतते आते हैं, कई बार चार पांच छह बार से जीतते आ रहे हैं, वो उस सीट पर औंधे मुंह गिरते हैं, बुरी तरीके से हार जाते हैं। अब वो हार गए सीट, इलेक्शन तो हार गए, लेकिन क्योंकि कद्दावर नेता हैं, पार्टी के प्रमुख नेता होते हैं, राजनीति में उनकी पकड़ बहुत मजबूत होती है, उनका राजनीतिक एक्सपीरियंस वो बहुत ज्यादा होता है, अनुभव बहुत ज्यादा होता है, तो उस अनुभव का प्रयोग पार्टी वाले लोग भी करना चाहते हैं। दूसरा, जो व्यक्ति हार गया, जिसने इतने सालों तक सक्रिय राजनीति में भूमिका निभाई, नाम कमाया, वो भी ये चाहता है कि जब तक मैं मर नहीं जाऊं, जब तक है जान तब तक बने रहेंगे सदस्य, तब तक या तो मंत्री या प्रधानमंत्री या सीएम कुछ ना कुछ बनते रहेंगे। शाहरुख खान की फिल्म का डायलॉग है ना, तेरी आंखों की नमकीन, ऐसे कुछ बोलते हैं ना, गुस्ताखियां नहीं भूलूंगा मैं, जब तक है जान, जब तक है जान, जब तक है जान। तो ऐसे ही ये भी कहते हैं कि ये सपना नहीं छोड़ेंगे पीएम, सीएम और मिनिस्टर बनने का जब तक हमारी जान है। अब वो हार गए, मान लेते हैं कि वो हार गए, ठीक है जी, तो ऐसे में डायरेक्ट इलेक्शन लड़ा, वहां पर हार गए, तो ये कैसे बनेंगे? इसलिए ये प्रावधान कर दिया गया कि भैया छह महीने तक, ठीक है, छह महीने तक आप बिना संसद का सदस्य रहे पीएम और मिनिस्टर बन सकते हैं, और छह महीने तक आप बिना विधानमंडल का सदस्य रहे सीएम और मिनिस्टर बन सकते हैं। लेकिन छह महीने के अंदर अंदर आपको या तो अगर संसद के स्तर पर है तो संसद की सदस्यता लेनी पड़ेगी, लोकसभा राज्यसभा किसी से भी। अगर राज्य के स्तर पर है तो विधानसभा या विधानमंडल दोनों में से किसी एक की सदस्यता लेनी पड़ेगी। अगर सदस्यता नहीं ली तो आप अपने पद पर नहीं रहोगे और बाद में भी नहीं बन पाओगे, दोबारा भी अपॉइंट होकर के नहीं आ पाओगे।
तो ऐसे में लूप होल निकाला जाता है, सेंटर में राज्यसभा में भेज दिया जाता है, वो बड़ा इजी है उधर। लेकिन राज्य के स्तर पर अगर हम बात करते हैं तो राज्य में क्या किया जाता है, राज्य में जो दूसरा सदन है जिसको हम बोलते हैं विधान परिषद, विधान परिषद, इसमें क्या है, इसमें एक प्रावधान है कि राज्यपाल जो है, गवर्नर, वो वन सिक्स्थ मेंबर को, एक छठे सदस्यों को नामांकित कर सकता है, नॉमिनेट कर सकता है। तो ऐसे जितने भी कद्दावर नेता जो इलेक्शन हार जाते हैं, वो अपना मंत्री पद, अपना सीएम की कुर्सी, अपनी पीएम की कुर्सी बचाने के लिए जो सीधा सीधा रास्ता अपनाते हैं, वो तो या तो राज्यसभा के माध्यम से संसद में जाना, या अगर राज्य की बात है तो विधान परिषद के माध्यम से सदस्य बन जाना, और विधान परिषद में भी नामांकन का सहारा लेते हुए। आपने अभी अभी थोड़े दिन पहले ही देखा होगा महाराष्ट्र में बड़ा उथल, पिछले चार साल से, तीन चार साल से महाराष्ट्र में बड़ा उथल पुथल है। पिछले तीन साल से लगभग मान दो या तीन साल से महाराष्ट्र की राजनीति में बहुत उथल पुथल हो रखी है। महाराष्ट्र के जो अभी थोड़े टाइम पहले आपने मुख्यमंत्री देखे उद्धव ठाकरे, वो इसी नामांकन के माध्यम से विधान परिषद के सदस्य बने और अपनी कुर्सी बचा पाए। नहीं तो अगर वो विधान परिषद के सदस्य नहीं बनते तो वो सीएम नहीं रह पाते। ऐसे ही पश्चिम बंगाल में अभी हाल फिलहाल का उदाहरण देता हूं, वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी विधानसभा का इलेक्शन हार गए, जबकि उनकी पार्टी को बहुमत मिल गया, पार्टी को बहुमत मिला, लेकिन पार्टी की जो सबसे प्रमुख लीडर, मुखिया नेता, वो इलेक्शन हार गई। अब इलेक्शन हार गई तो क्या हुआ, है तो नेता वही, तो सीएम भी वही बने, प्रभाव उन्हीं का था, सीएम बन गए, ठीक है। तो उन्होंने क्या कोशिश की, पहले उन्होंने विधान परिषद बनाने की कोशिश करी जो कि कामयाब नहीं हो पाई। उन्होंने कोशिश कर रहे थे, वो कोशिश पूरी नहीं हो पाई, अटकलें चल रही थी कि विधान परिषद बनाई जाएगी कि नहीं, ताकि वो उसके माध्यम से सदस्यता ले सके। बाद में उपचुनाव हुआ, वो उन्होंने उपचुनाव के माध्यम से अपनी सीट बचाई, ठीक है। उपचुनाव का सिस्टम जो है वो अलग होता है, उसमें डायरेक्ट इलेक्शन पार्टिसिपेट करना पड़ता है, लेकिन मुद्दा ये था वो यही, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना। आप में से जितने भी दोस्त हैं, राज्यपाल की क्लास करा दी है, ऊपर देखेंगे राज्यपाल की क्लास मिल जाएगी, ऑलरेडी करा चुका हूं राज्यपाल की क्लास मैं सुबह सुबह करा चुका हूं। टाइमिंग क्लास का चेंज हो गया है, रात के नौ और सुबह नौ दोनों टाइम पर एक एक क्लास आएगी, आप देख लेना। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो तो आपको सारी अपडेट्स मिलती रहेंगी। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करेंगे तो आप अपडेट्स मिस कर देंगे, फिर आपको प्रॉब्लम होगी। टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, फिर से बोलता हूं, unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, उसके ऊपर आप ज्वाइन कर लीजिए, सारी जानकारी आपको वहां पर मिलेगी, ठीक है जी। चलिए, तो ये इस तरीके की व्यवस्था है। अब इसको देखने से आपको क्या पता चल रहा है कि विधान परिषद किस लिए गठित की गई है। विधान परिषद बेसिकली बड़े राजनीतिज्ञों के तुष्टीकरण के लिए, उनको सत्ता में बनाए रखने के लिए एक तरीके से एक माध्यम, ठीक है, के रूप में काम आती है और इसका कोई लेना देना नहीं है। अब इसके सदस्यों का निर्वाचन देखना, निर्वाचन पद्धति देखोगे ना, आपको बड़ी इंटरेस्टिंग सी लगेगी। हर किसी को इलेक्शन में पार्टिसिपेशन नहीं मिला है। सबसे पहले तो जो स्थानीय निकाय जैसे नगर पालिका, जिला बोर्ड, उनसे एक तिहाई सदस्य चुने जाते हैं जो ऑलरेडी इलेक्टेड है, आप नहीं भागीदारी कर रहे, ठीक है। एक बारह सदस्य जो है उनका क्या है, आप किसी राज्य में रह रहे हैं, ठीक है, आपने स्नातक करे हुए आपको तीन वर्ष हो गए, आप किसी राज्य में रह रहे हैं, स्नातक की हुई है और स्नातक करे हुए और उस राज्य में रहते हुए आपको तीन वर्ष हो गए, ठीक है, तो वो लोग वोट डालेंगे। एक बारह सदस्य जो हैं वो क्या करते हैं, जो तीन वर्ष से अध्यापन का कार्य कर रहे हैं, यानी कि ऐसे टीचर जो मिडल लेवल से ऊपर के स्कूल कॉलेज में पढ़ाते हैं, माध्यमिक स्तर से ऊपर पढ़ाते हैं, तीन साल से पढ़ा रहे हैं लगातार, वो लोग करते हैं, ठीक है। एक तिहाई सदस्य जो है ये विधानसभा के सदस्य वो इलेक्ट करते हैं। ये इनडायरेक्ट इलेक्शन है, ये ऐसे प्रावधान कर दिए गए हैं कि जहां से कोई ना कोई कहीं ना कहीं से आ जाए। और सबसे मजेदार चीज क्या है, जो बाकी बचे हुए सदस्य हैं उनका नामांकन कर देते राज्यपाल। और अगर आपने मेरी राज्यपाल वाली क्लास देखी होगी तो मैंने आपको समझाया था कि राज्यपाल पांच आधार पर नामांकन करते हैं विधान परिषद में, राष्ट्रपति चार आधार पर करते हैं, कला, साहित्य, समाज सेवा, विज्ञान। राज्यपाल पांच आधार पर करते हैं, जिसमें कला, साहित्य, समाज सेवा, विज्ञान तो है ही, लेकिन एक सहकारिता आंदोलन, ये एक और एक्स्ट्रा चीज है, इनका विशेष ज्ञान और अनुभव रखने वाले, तो राज्यपाल को पांच आधार मिल जाते हैं, ठीक है, तो यहां से वो नामांकित कर सकते हैं। तो कुल सदस्यों का वन सिक्स्थ जो है वो राज्यपाल द्वारा नामांकित होता है, इसके माध्यम से विधान परिषद में वो आ जाते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं विधानसभा। जैसे लोकसभा है ना, वो निरंतर चलने वाला सदन नहीं होता, वो मैक्सिमम उसकी अगर संख्या वो देखेंगे तो वो पांच साल का होता है कि मैक्सिमम टू मैक्सिमम पांच साल तक का कार्यकाल हो सकता है। हम कार्यकाल की चर्चा कर लेते हैं, कार्यकाल कितना हो सकता है। अधिकतम जो है ना वो पांच वर्ष का होता है, जैसे लोकसभा का ऐसे विधानसभा का। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि ये पांच साल तक अपने पद पर बने रहें, पांच साल से पहले भी इनकी पोस्ट, इनका ये जो सरकार है वो गिर सकती है अगर इनके पास बहुमत नहीं रहा। कुछ लोगों ने मान लेते हैं इस्तीफा दे दिया, कुछ लोगों ने मिलकर के नई पार्टी बना ली, ठीक है, कुछ लोग जो है चले गए, कोई भी चीज हो सकता है। गठबंधन के जो सदस्य थे उन्होंने हाथ खींच लिया, तो ऐसे में इनकी सरकार पहले भी गिर सकती है। इसका मतलब सरकार पहले गिर गई, कोई और सरकार नहीं बना पाया तो विधानसभा का विघटन हो जाएगा। तो पांच साल से पहले भी विधानसभा का विघटन हो सकता है, जैसे कि लोकसभा में सेम परिस्थितियां हैं, यहां पर कुछ भी अलग नहीं है, ठीक है जी।
अब इसके बाद अगर हम बात करते हैं विधान परिषद, ये राज्यसभा की तरह है। जैसे राज्यसभा का विघटन नहीं होता, ऐसे विधान परिषद का भी विघटन नहीं होता है। राज्यसभा का कार्यकाल छह साल का है, इसका कार्यकाल भी छह साल का है, ठीक है, ठीक है जी। उसके राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य हर दो साल में रिटायर होते हैं, इसके भी एक तिहाई सदस्य उसी तरीके से रिटायर हो जाते हैं, ठीक है जी। तो छह वर्ष का इसका कार्यकाल है, स्थायी तरीके से चलती रहती है, ये चीज ध्यान रखना। उम्र मैंने आपको बताई थी जब मैंने संसद वाला चैप्टर कराया था, एक बार फिर से बता देता हूं। विधान परिषद, विधानसभा के लिए आपकी उम्र जो है वो 25 साल होनी चाहिए, 25 साल वर्ष, ठीक है। लोकसभा के लिए भी आपकी 25 वर्ष होनी चाहिए। ऐसे ही राज्यसभा के लिए आपकी उम्र 30 वर्ष होती है, तो विधान परिषद जो है ना, विधान परिषद, इसके लिए भी आपकी उम्र मिनिमम 30 इयर्स होनी चाहिए। यानी कि जो दोनों निम्न सदन है उन दोनों के लिए 25 साल, जो दोनों उच्च सदन है उनके लिए 30 साल उम्र जो है निर्धारित की गई है भारत के संविधान में, ठीक है जी, क्लियर। ये हो गया उम्र का खेल। अब आगे चल लेते हैं। अब इनकी कुछ अर्हताएं भी होती हैं कि किस किस तरीके से वो कौन कौन लोग हैं जो वहां पर अर्ह होते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपके लिए जो एक थोड़ा सा मीम लेकर के आया हूं आपके लिए, जो कि बहुत रिलेवेंट है, जो मेरे को लगता है कि रिलेवेंट है यार ये बढ़िया तरीके से, क्योंकि यहां से ये रियलिटी दिखाता है। ये आप देखिए जरा इसको, ये सच्चाई को दिखाता है मेरे दोस्त। जो हमारे सब राजनीतिक प्रणाली है ना, उसकी सच्चाई को दिखाता है ये। पुष्पा वाला जो एड है ये बिल्कुल ठीक है, है ना। पुष्पा नेता होता तो नेता पुष्पा ही होता है, वास्तविकता में पुष्पा ही होता है। कोई भी नेता देख लो, असली पुष्पा तो वही है। आपने मूवी देखी होगी ना पुष्पा, वो इस तरीके से उड़ा वो मारता है पुष्पा, है ना, फ्लावर नहीं फायर है, ऐसे चल रहा है ये टक टक टक। तो इसमें क्या कह रहे हैं, पहले देखिए चुनाव से पहले फ्लावर, चुनाव के बाद फायर। चुनाव से पहले असली पुष्पा वोटर होता है, उस टाइम वोटर की चल रही होती है। नेता झुक झुक करके आएंगे, हाथ पैर जोड़ेंगे, वोट मांगेंगे, सारी चीजें उनको करके देंगे, दी जाएगी। वोटर ने डिमांड कर लिया कि भैया एक साड़ी चाहिए, एक साड़ी भी देंगे। वोटर कहेगा कि एक बोतल हो जाए विदेशी खंबा, वो खंबा भी ला करके देगा। वो कहेगा मुर्गा चाहिए, मुर्गा भी देगा। वो कहेगा कि टीवी चाहिए, टीवी भी दिलाएगा, ठीक है। तो उस टाइम वोट से पहले ये पुष्पा होता है, मैं झुकेगा नहीं, तुम भी इसमें गर्दन डालो, है फूल माला भी डालेगा, मैं झुकेगा नहीं। और जब इलेक्शन खत्म हो जाता है तब ये नेता फिर फिर ये बन जाते पुष्पा, ये ऐसे चलता ही है। फिर वो किसी को पूछते भी नहीं, कोई दाएं बाएं तो देखते भी नहीं है। अगर कोई बोलेंगे मंत्री जी हमने आपको वोट दिया है, आपको इलेक्शन जिताया था, मैं झुकेगा नहीं साला, है ना, पुष्पा फ्लावर नहीं फायर है, नाम सुन के फ्लावर समझे क्या, फ्लावर नहीं फायर है। फिर ये कहेगा हाँ अभी बताता हूं। तो ये पुष्पा वाला सीन वास्तविकता में चलता है और रियलिटी में इंडिया में इसी तरीके की चीजें होती हैं। तो अब ये कौन-कौन लोग इसके लिए इलेक्शन लड़ सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको अगर विधानसभा में का इलेक्शन लड़ना है तो आपको उस राज्य का वोटर होना पड़ेगा। लोकसभा और राज्यसभा के मामले में क्या होता है समझिए। अगर हम लोकसभा और राज्यसभा की बात करते हैं तो आप पूरे भारत में, पूरे भारत में कहीं पर भी, कहीं भी आप वोटर हैं तो आप इलेक्शन लड़ सकते हैं किसी भी सीट से, पूरे भारत की किसी भी सीट से। मान लेते हैं कि आप जम्मू कश्मीर के अंदर वोटर हैं, रजिस्टर्ड वोटर हैं, आप लोकसभा के इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि आप केरल से लोकसभा के इलेक्शन लड़े तो लड़ सकते हैं, उसके लिए कोई प्रावधान नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 2003 के बाद से यह प्रावधान भारत में चल रहा है कि आप जहां से भी लोकसभा की इलेक्शन लड़ना चाहें, राज्यसभा का इलेक्शन लड़ना चाहें, लड़ सकते हैं। आपको उसी राज्य का निवासी होना अनिवार्य नहीं है, मैंडेटरी नहीं है जिस राज्य से आप इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। लेकिन राज्यसभा, लेकिन विधानसभा और विधान परिषद के मामले में क्या है, आपको उसी राज्य का निवासी होना चाहिए जहां से आपको इलेक्शन लड़ना है, रजिस्टर्ड वोटर होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहला चीज तो नामांक, नामित होने के लिए तो राज्य का निवासी होना चाहिए और इलेक्शन लड़ने के लिए राज्य का वोटर होना चाहिए, पंजीकृत मतदाता होना चाहिए उस राज्य में। अगर उस राज्य में आप वोटर हैं तो आप वहां पर इलेक्शन लड़ सकते हैं, ठीक है जी। मतदाता भी होना चाहिए, ठीक है, विधानसभा का सदस्य बनने के लिए। ये चीज देखिए, अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए आरक्षित सीटों पर लड़ने के लिए आपको उन्हीं कैटेगरी से कैंडिडेट होना होगा, ये चीज है, ठीक है जी। ये चीज है, ये थी कुछ अर्हताएं। अब इसके साथ साथ एक जन प्रतिनिधित्व अधिनियम का नाम आपने सुना होगा, जानते हैं आपने, आरपीए एक्ट बोलते हैं उसको, जन प्रतिनिधित्व, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951। लोकसभा के अंदर भी सेम यही प्रावधान चलता है और विधानसभाओं के लिए भी यही चलता है। इसमें कुछ प्रावधान दिए गए हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर कोई व्यक्ति वो इलेक्शन के लिए यहां पर कैंडिडेट नहीं रहेगा, ठीक है, वो निर्भर रहेगा अगर किसी ने चुनाव में किसी भी तरीके की धांधली, भ्रष्टाचार किया गया हो, जिसको दो या दो से अधिक साल की सजा हो चुकी हो, ठीक है, जिसको कई सारे मामले, जैसे कि कई खतरनाक विभत्स तरीके के मामले जो एक्ट होते हैं ना, जैसे कि अस्पृश्यता, दहेज प्रथा, इन सब मामलों में उसको सजा हुई हो, ऐसे व्यक्ति को आप इलेक्शन लड़ने की परमिशन नहीं दे सकते। ऐसा व्यक्ति विधानसभा का इलेक्शन नहीं लड़ सकता, विधानसभा और विधान परिषद दोनों का ही इलेक्शन नहीं लड़ सकता। ठीक है जी, ये चीज ध्यान रख लीजिए। अब आ जाते हैं पीठासीन अधिकारी पर, प्रिजाइडिंग ऑफिसर पर। विधानसभा के जो अध्यक्ष होते हैं उनको स्पीकर बोलते हैं। अब इनके ऊपर हम ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि संसद वाले चैप्टर में, पार्लियामेंट वाले चैप्टर में मैंने ऑलरेडी लोकसभा के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के बारे में बहुत डिटेल से विस्तार से चीजें समझाई हैं। Same as it is ditto, कहते हैं ना ditto, carbon copy, photostat as it is राज्य की विधानसभा में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर होते हैं। सेम वही चीज विधानसभा के जो सदस्य हैं वो अपने ही सदस्यों में से किसी को स्पीकर का निर्वाचन करते हैं। ठीक है, सेम वो की वो चीजें हैं। मामले वो वोट नहीं डालेगा, लेकिन अगर कोई मामले में पक्ष विपक्ष दोनों बराबर हो गए तो वो निर्णायक वोट डालेगा, कास्टिंग वोट डालेगा। वो अपने पद पर नहीं है तो उपाध्यक्ष, डिप्टी स्पीकर उसकी जगह पर काम करेगा। ठीक है, सेम जैसा प्रावधान संघ के स्तर पर है वैसा ही प्रावधान राज्य के स्तर पर है। लोकसभा इज इक्वल टू विधानसभा, स्पीकर पीठासीन अधिकारी के मामले में, यह चीज समझ लेना है। मुद्दा आता है अगर हम बात करते हैं, हाँ स्पीकर जो है वो धन विधेयक, जैसे लोकसभा में स्पीकर ये अंतिम रूप से निर्धारित करता है कि कौन सा विधेयक धन विधेयक है कौन सा नहीं है, ऐसे ही राज्य की विधानसभा के लिए दल बदल, दसवीं अनुसूची में जो दल बदल का प्रावधान है उसके आधार पर कि भाई किसी कोई सदस्य जो उसके लिए दोषी है कि नहीं, उसकी सदस्यता छीनी जानी चाहिए कि नहीं, इसका निर्णय भी विधानसभा में स्पीकर ही करता है। हालांकि उसकी न्यायिक समीक्षा हो सकती है, जैसे लोकसभा में स्पीकर करता है वैसे ही सारे के सारे हैं। इसके अलावा इसलिए मैं यहां पर ज्यादा नहीं जा रहा हूं क्योंकि संसद में सारी चीजें पढ़ा दी हैं, दोबारा से सेम चीज को रिपीट करना मतलब टाइम थोड़ा लंबा खिंच जाएगा, उसमें नहीं जाना है। जो लोकसभा की परिस्थितियां वो सारी की सारी विधानसभा की परिस्थितियां, ठीक है। अब आ जाते हैं विधान परिषद के सभापति। इसमें थोड़ा सा अंतर देखने को मिलेगा, यहां से थोड़ा सा तुलनात्मक कंपेरेटिव अंतर मिलेगा। जैसे कि राज्य का जो उच्च सदन है जिसको विधान परिषद बोलते हैं, और जो संसद का उच्च सदन है जिसको हम राज्यसभा बोलते हैं, उनके सभापतियों में एक अंतर है। सबसे पहले जो विधान परिषद का सभापति है ना, ये सदस्यों के बीच से चुना जाता है। संसद में क्या होता है, राज्यसभा में क्या होता है, राज्यसभा के सभापति का क्या अलग से इलेक्शन होता है सभापति के रूप में, हाँ या ना, बस कमेंट बॉक्स में आंसर दे दीजिए। जितने भी मेरे दोस्त यहां पर जिंदा हैं, जीवित हैं, बने हुए हैं, वो बस ये बता दो कि क्या राज्यसभा के सभापति का सभापति के रूप में कभी इलेक्शन होते हैं अलग से?
ये कौन है भाई, ये क्या कह रहे हैं? ये किसी ने लिखा है कि सुहाग रात मनाओगे क्या? राज सिंह बेटा तेरी सुहाग रात तो मैं बनाता हूं, रुक तेरे को ब्लॉक करके। क्या मतलब यूपीएससी के कैंडिडेट हो, यहां पर आकर के उल्टा सीधा कुछ भी लिख रहे हो, मतलब थोड़ी तो तमीज होनी चाहिए। आप एग्जाम पास करना चाहते हो, आपकी मानसिकता ऐसी है कि यहां पर आकर कह रहे हो कि सुहाग रात मनाते हो ये, और उसके बाद कितनी गंदी गंदी भाषा वो लिख रखी है किसी के बारे में कि क्या क्या करना, और नाम लेकर के किसी को भी क्या तुम, चलो छुट्टी होगी, मुक्ति दे दी तुम्हें, मोक्ष मिला तुम्हें, अब नहीं कर पाओगे कमेंट। तो ध्यान रखिए उसका डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होगा, ठीक है, उसका इलेक्शन होता ही नहीं है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि भारत के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, जो भारत के जो उपराष्ट्रपति हैं, वो क्या होते हैं? पदेन सभापति होते हैं। पदेन एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन उसको कहा जाता है अंग्रेजी में, ठीक है, पदेन सभापति जो है वो होते हैं। लेकिन वैसी ही संरचना जो कि राज्य में है विधान परिषद की, उसके अंदर कोई पदेन सभापति नहीं होता। उसका रीजन क्या है बताओ, बताओ क्यों नहीं होता? कोई कमेंट बॉक्स में बताएगा कि यार संघ के स्तर पर तो पदेन सभापति हो गए उपराष्ट्रपति, राज्य के स्तर पर पदेन सभापति क्यों नहीं बनाया गया? उनका इलेक्शन क्यों रखा गया सदस्यों के बीच से? कोई तरीका कोई बता सकता है? कोई भी बताएगा? तो एक कह रहा है मैं इसका कमेंट इसका हाइड हो रखा है, सो नहीं हुआ है, कौन है? क्वेश्चन बॉय के नाम से है, पहले फ्रेंडशिप करो फिर पढ़ूंगा प्रोमिस। भाई मत पढ़ो, बहुत <laughs> आपसे कोई ये कहे ना कि मैं, कोई भी आपको इस तरीके से ब्लैकमेल करे, इमोशनल ब्लैकमेल इंडिया में बहुत ज्यादा किया जाता है। लोग आपसे कहेंगे कि एक काम करो, है ना, कि तुम एक काम मेरे लिए पहले एक दिन मेरे से मिल लो, मेरे साथ खाना खा लो, तब मैं ये पढ़ूंगा, है ना, तब मैं ये पढ़ूंगी, नहीं तो मैं ऐसा कर लूंगा, मैं ऐसा कर लूंगी। तो उनको बोल देना है क्लियर कि हाँ भाई कर लो, ठीक है, लिख करके मत देना कहीं मैसेज वैसेज में, बस बोल देना वैसे ठीक है भाई तुम कर लो, तुम करो। और ऐसे लोगों से दूर हो जाओ, क्योंकि इस तरीके के लोग आपको मेंटली टॉर्चर कर देंगे, मानसिक रूप से प्रताड़ित कर देंगे, इतना प्रताड़ित कर देंगे आपको कि आपकी जिंदगी, आपको लगेगा कि यार कि मेरी जिंदगी में हो क्या रहा है, सारी चीजें ठीक होने के बावजूद मैं मानसिक रूप से परेशान हूं, ठीक, इस तरीके की सिचुएशन आ जाएगी। आपको खुद अपने ऊपर गिल्ट फील होने लगे, बहुत सारी चीजें फील होने लगेंगी। ऐसे लोगों से दूर हो जाओ, ऐसे लोगों के पास ही ना आ जाओ। जो भी इस तरीके से बात करे ना कि पहले मेरे को गोलगप्पे खिलाओ फिर मैं घूमने जाऊंगा, या फिर मैं घूमने जाऊंगी, है ना, फिर मैं बात करूंगा, या फिर मैं बात करूं, भाई तू एक काम कर खुद ही गोलगप्पे खा ले, जब मैं अकेला ही घूम लूंगा या मैं अकेले ही घूम लूंगी। इन सबसे थोड़ा सा बच के रहो। और आपको जब भी टाइम लगे अपने लिए टाइम निकालो, इन ऐसे जो डिस्ट्रैक्शन है इनको किनारे कर दो, छोड़ दो इनको, चले जाएंगे, क्योंकि ये इनको पढ़ना नहीं है, इनको आगे लाइफ में कुछ बनना नहीं है। ये आते हैं आपकी लाइफ बर्बाद करने के लिए, आपको अपनी लाइफ बर्बाद होने से बचा लेना है, ठीक है जी, ये चीज ध्यान रखना। मैं ये सारी चीजें इसलिए बताता हूं आपको क्योंकि हम सब झेले झुलाए हैं। अब आपके सामने यहां पर खड़े हैं तो इसका मतलब है कि हमने कुछ झेला नहीं है। स्कूल टाइम में, कॉलेज टाइम से सब कुछ झेल रखा है हमने, वो सारी चीजें हो रखी हैं जो चीजें एक आम स्टूडेंट के साथ, एक आम इंसान के साथ होती है। क्योंकि मैं भी एकदम बिल्कुल गांव के एकदम बिल्कुल जीरो वाले परिवेश से उठ करके दिल्ली के एकदम हाई फाई शहर में एकदम से गया था ट्वेल्थ के बाद, तो वो सारा एक्सपीरियंस हमारे पास है, उसी के आधार पर हम बताते हैं। बड़ा मुश्किल होता है इन चीजों से फिर निकल पाना, आपके कैरियर पे ध्यान दे पाना। फिर बाद में वो लोग जो आपको इस तरीके से तंग कर रहे हैं ना, वो कहीं ना कहीं सेटल हो जाएंगे, घर वाले कहीं ना कहीं शादी ब्याह कर करके उनको सेट कर देंगे, वो ठीक है, मस्त जिंदगी जी रहे हैं, उनको बसी बसाई जिंदगी मिल जाएगी। फंस जाओगे आप, अब क्या करें, आपके सामने संकट आ जाएगा कि अब क्या करें भाई, है ना, अब तो अब प्यार भी हमारा अपना नहीं रहा और हमारा कैरियर पे भी ध्यान नहीं दिया। तो कैरियर पे ध्यान देना जो है वो आपको करना है, वो ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। चलिए आगे चलें। हम जब बात कर रहे थे वाइस प्रेसिडेंट की, उपराष्ट्रपति की, तो उपराष्ट्रपति पदेन सभापति हैं, लेकिन राज्य के स्तर पर कोई भी पदेन सभापति नहीं है। उसका रीजन क्या है, उसका रीजन जो समझिएगा, उसका रीजन जो है कि उपराज्यपाल कोई होता ही नहीं राज्य में। आपने सुना किसी राज्य में उपराज्यपाल हो? राज्य के स्तर पर कोई उपराज्यपाल है ही नहीं। जैसे संघ के स्तर पर राष्ट्रपति है, राज्य के स्तर पर राज्यपाल है, संवैधानिक अध्यक्ष। संघ के स्तर पर उपराष्ट्रपति है, वाइस प्रेसिडेंट है, लेकिन राज्य के स्तर पर उपराज्यपाल है ही नहीं। अब उपराज्यपाल होता तो हो सकता था कि इसको एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन बना दिया जाता, पदेन सभापति बना दिया जाता, लेकिन राज्य में तो एक ही पद है राज्यपाल का। तो इसलिए जो सभापति विधान परिषद का चुना जाता है वो उनके सदस्यों के बीच से चुना जाता है। अब ऐसे मत समझना कि मैं यहां पर कह रहा हूं कि उपराज्यपाल की पोस्ट पूरे भारत में कहीं नहीं होती। मैं यहां पर कह रहा हूं, शब्द को ध्यान से पकड़ना, मैं कह रहा हूं कि स्टेट में नहीं होती, राज्य में नहीं होता उपराज्यपाल का पद, लेकिन केंद्र शासित प्रदेशों में होता है, यूनियन टेरिटरीज में हो सकता है, हो सकता है, जैसे कि दिल्ली, वहां पर उपराज्यपाल होता है, उपराज्यपाल ही वहां की सरकार है, वही वहां का प्रमुख अधिकारी है, ठीक है जी। तो ये ध्यान रखिएगा, विधान परिषद के सदस्य आपस में मिलकर के अपने में से किसी को सभापति चुनते हैं।
सेम बाकी पावर शक्तियां सब वही हैं जो उनके पास होता है। सभापति के पास एक पावर नहीं है कि वो वित्त विधेयक को संदर्भ में, कि वो ये फैसला नहीं कर सकता कि वित्त विधेयक है कि नहीं, क्योंकि विधान परिषद के पास वित्त विधेयक को लेकर के कोई शक्तियां नहीं है। बाकी मामलों में वो सेम जो लोग विधानसभा के पीठासीन अधिकारी वैसी शक्तियां लेता है। अब मंत्री और महाधिवक्ता के अधिकार जान लीजिए। मंत्री और महाधिवक्ता के संदर्भ में दो प्रावधान हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सबसे पहली चीज कि उनके लिए विधानमंडल का सदस्य होना जरूरी नहीं है। इनिशियल जब उनकी अपॉइंटमेंट हो रही है मंत्री की, अगर मैं बात करूं मंत्री की, ठीक है, कि वो विधानमंडल का सदस्य नहीं भी हैं तो भी छह महीने तक वो मंत्री रह, रह सकते हैं। छह महीने के अंदर अंदर विधानमंडल का सदस्य बनना पड़ेगा, ठीक। तो पहली चीज तो ये एक इनके पास स्पेशल इनके प्रावधान है। दूसरा प्रावधान, जितने भी मंत्री हैं, जो भी मंत्री हैं और जो महाधिवक्ता हैं, ये दोनों क्या कर सकते हैं, ये दोनों विधानमंडल के दोनों सदनों में, यानी कि विधानसभा और विधान परिषद, इन दोनों में ही इनकी कार्यवाही में भाग ले सकते हैं, बोल सकते हैं, समिति के सदस्य रह सकते हैं महाधिवक्ता, ठीक है। इसका मतलब यह है महाधिवक्ता ना तो विधान सभा के सदस्य होते हैं, ना ही विधान परिषद के सदस्य होते हैं, उसके बावजूद दोनों सदनों में जाकर के बोल सकते हैं, कार्रवाई में भाग ले सकते हैं। मंत्री वो एक सदन का सदस्य होने के बावजूद दूसरे सदन में भी जा सकता है, वहां पर भी बोल सकता है, वहां पर भी प्रश्नों का जवाब दे सकता है, कार्यवाही में हिस्सा ले सकता है, ठीक है। इसका रीजन ये है कि, कि मंत्री जो है ना वो किसी एक सदन का नहीं होता। एक बार कोई व्यक्ति मंत्री बन गया तो वो पूरे राज्य का मंत्री है और उसके मंत्री मंत्रालय से संबंधित कोई योजना है, को, कोई समस्या है, उसके ऊपर सवाल जवाब किया जाता है तो वो दोनों सदनों में हो सकता है। तो उसको दोनों सदनों में उसका जवाब देने, बोलने, अधिक उस उसके बचाव करने का अधिकार है। महाधिवक्ता जो है वो सरकार का वकील होता है, राज्य सरकार का वकील। तो राज्य सरकार का वकील होने के नाते इसको दोनों सदनों में जाना जरूरी है, मैंडेटरी। तो ये इनके पास प्रावधान होता है। बस ये क्या नहीं कर सकता महाधिवक्ता, ये एक ऐसा व्यक्ति है जो वोट नहीं दे पाएगा, वोट नहीं दे पाएगा, ठीक है, क्योंकि वोट केवल सदस्य देते हैं। मंत्री अगर वो ना विधान विधानसभा का सदस्य ना विधानमंडल का सदस्य है तो ये भी वोट नहीं दे पाएगा। लेकिन अगर मान लेते हैं वो इन दोनों में से एक सदन का सदस्य है, मान लेते हैं विधानसभा का सदस्य है, तो यहां पर वोट दे देगा, दूसरे में नहीं दे पाएगा। जा सकेगा, बोल सकेगा, वोट नहीं दे पाएगा। अगर मान लेते हैं यहां का सदस्य है तो यहां वोट दे देगा, इधर जा सकेगा, बोल सकेगा, लेकिन वोट नहीं दे पाएगा। वोट केवल वही देगा जो सदन का सदस्य होगा, सदन का सदस्य नहीं वोट नहीं। वोट का मामला यह है, ठीक है जी। चलिए आगे चलते हैं। हाउस द जोश, कैसा है भाई जोश? हाउस द जोश?
एक हाई सर का आंसर दे दो यार, हाई सर। और लाइक शेयर करते चला करो यार, लाइक शेयर आप पता नहीं क्यों नहीं करते, लाइक शेयर करो। और ये याद कर लो इसको, आ, कोड को, ये एक रेफरल कोड है, इसको याद कर लीजिए सब लोग। unacademy का जब भी Subscription ले तो LYLIVE इस कोड के साथ लेना, आपको एग्जाम पास होने तक मैं गाइड करूंगा, पर्सनल गाइड करूंगा, एग्जाम पास होने तक कोई प्रॉब्लम कभी भी नहीं आने देंगे। फीस में डिस्काउंट भी हो जाएगा एडमिशन लेते टाइम इस कोड को लगाने से। और टेलीग्राम चैनल सब लोग ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। फिर से बोलता हूं, unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। अब विधायी प्रक्रिया देख लेते हैं, सेम वैसी ही विधायी प्रक्रिया चलती है जैसे कि संसद में है, 19-20 का अंतर है और कोई अंतर नहीं है। तो इसलिए यहां पर मैं विधायी प्रक्रिया को भी लंबा डिस्कस नहीं करूंगा, क्योंकि संसद वाले चैप्टर में बहुत विस्तार से हम विधायी प्रक्रिया के ऊपर डिस्कशन कर चुके हैं कि विधेयक कैसे लाया जाता है, किस तरीके से पास होता है, कितने उसके रीडिंग्स होती हैं, ठीक है। उस पर आने से पहले अगर मैं सत्र की बात कर लूं, जो विधानमंडल के जो सत्र हैं उन सत्रों से संबंधित कुछ प्रावधान आपको बता देते हैं। एक तो होता है आहूत करना, सत्र को आहूत करना, ठीक है, तो राज्यपाल जो है वो सत्र को आहूत करता है। दूसरी अगर हम बात करते हैं तो सदन का जो है वो स्थगन होता है, स्थगन, ठीक है, स्थगन जो होता है इसका मतलब इसको करते हैं पीठासीन अधिकारी, पीठासीन अधिकारी यानी कि स्पीकर। तीसरा जो होता है उसको बोलते हैं सत्रावसान, यानी कि सत्र जो बैठक चल रही थी वो बैठक समाप्त हो गई, ये करते हैं राज्यपाल, गवर्नर करेंगे। स्थगन से क्या होता है कि मान लेते हैं आज की बैठक चल रही है, वो बैठक आज खत्म हो गई, उसको बोलते हैं स्थगन। फिर उसमें पीठासीन अधिकारी बताते हैं कि भैया अब अगली बैठक जो है, अगली हम सब लोग जब सब लोग मिलेंगे वो फलाना फलाना तारीख को इतने बजे मिलेंगे, ठीक है जी। सत्रावसान का मतलब है कि जो पूरा सेशन चल रहा था, जो डेली बैठक हो रही थी, डेली बैठक का जो दौर चल रहा था, वो अब कुछ महीनों तक के लिए होल्ड पर हो जाता है कि भैया अब ये सत्र समाप्त हो गया, अब अगले सत्र में बात करेंगे। एक सत्र से दो सत्र के बीच में छह महीने का गैप हो सकता है अधिकतम, उससे ज्यादा नहीं हो सकता। तो ये सत्रावसान राज्यपाल करते हैं, आहूत करना भी राज्यपाल करते हैं, ये चीज ध्यान रखना। अब बात कर लेते हैं विघटन। विघटन एक होता है विघटन, विघटन जो विधानसभा होती है उसका विघटन होता है। इसका मतलब कि अब उसका कार्यकाल या तो समाप्त हो गया या कार्यकाल से पहले ही विघटन हो गया, मतलब अब सरकार खत्म हो गई और कोई भी सरकार नहीं बन रही, अभी अभी नया चुनाव होगा, नए इलेक्शन होंगे, तो ये विघटन हो गया। ये भी कौन करते हैं? राज्यपाल करते हैं।
संघ के स्तर पर देखोगे तो राष्ट्रपति आएगा, जहां जहां पर पीठासीन लिखा है वहां पर संघ में, संसद में आप देखोगे सदनों के पीठासीन अधिकारी, मान लेते हैं लोकसभा है तो स्पीकर, राज्यपाल जहां लिखा है वहां पर संघ के स्तर पर राष्ट्रपति हो जाएगा, ये हो जाते हैं। इसके साथ साथ एक इंटरेस्टिंग सी चीज जो होती है वो होता है कोरम। कोरम जिसको हम बोलते हैं गणपूर्ति। गणपूर्ति ये थोड़ी सी इंटरेस्टिंग सी चीज इसलिए है क्योंकि अगर संसद की हम बात करते हैं ना, तो संसद में क्या चाहिए कि 10% कुल सदस्य संख्या का 10% चाहिए पीठासीन अधिकारी, यानी कि लोकसभा में 55, यानी कि लोकसभा में 55 चाहिए और राज्यसभा के अंदर 25 चाहिए पीठासीन अधिकारी को मिलाकर के, तो उस सदन की बैठक चलेगी। लेकिन राज्य के स्तर पर बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा प्रावधान है, क्योंकि सबकी सीटें बराबर नहीं है तो कोई फिक्स संख्या नहीं कर सकते। तो इसमें क्या करते हैं, ये करते हैं कि या तो भैया 10 सदस्य हों, ठीक है, या 10% सदस्य हों। मान लेते हैं कि विधायी, ये दो कंडीशंस हैं, एक और दो। किसी भी राज्य की विधानसभा का मान लेते हैं, उसमें कोरम की बात कर रहे हैं, तो कोरम में क्या हो सकता है कि या तो मिनिमम विधानसभा के 10 सदस्य होने चाहिए, या अगर विधानसभा बड़ी है तो उसमें एक दसवां हिस्सा, दसवां हिस्सा यानी कि टेंथ, टेन परसेंट, कुल संख्या का टेन परसेंट होने चाहिए, जो भी ज्यादा हो। ध्यान रखिए इसमें क्या है, जो भी ज्यादा हो, यानी कि अगर मान लेते हैं कि एक विधानसभा है उसमें 200 सदस्य हैं, तो वहां पर 10 सदस्य से काम नहीं चलेगा, वहां पर आपके पास मिनिमम 20 सदस्य होने चाहिए पीठासीन अधिकारी को लेकर के। अब मान लेते हैं कि कोई विधानसभा है जिसमें केवल 60 ही सदस्य हैं, तो ऐसे में भी आपके पास 10 सदस्य मिनिमम होने चाहिए सदन में, तभी इसका कार्यकाल चलेगा। 40 सदस्य की जो विधान विधायिका है, विधानसभा है, जैसे मिजोरम और गोवा में, वहां पर भी गणपूर्ति आप करोगे ना, तो गणपूर्ति के लिए 10 सदस्य होने जरूरी हैं, 10 मेंबर होने जरूरी हैं। जबकि अगर उनका 40 का 10 देखोगे तो ये ऑलमोस्ट 30% के अराउंड आ जाता है, है ना, 25% के अराउंड आ जाता है। ये चीज है। बड़ी विधानसभा है वहां पर 10%, जो भी ज्यादा हो, जो संख्या ज्यादा होती है वो माना जाता है। तो ये एक इंटरेस्टिंग सी चीज यहां पर थी। अब विधायी प्रक्रिया देख लेते हैं जी। विधायी प्रक्रिया में अगर हम बात करते हैं विधेयक को लेकर के, तो प्रक्रिया सेम सी ही है, केवल विधान परिषद को लेकर के मामला थोड़ा सा अलग आता है, उसको हम देखते हैं। ठीक है जी।
चलिए, आप लोग लाइक शेयर करते आया करो यार, आप पता नहीं लाइक शेयर क्यों नहीं करते हो, काहे नहीं करते हो। इतना मेहनत से, इतना डिटेल से आपको पढ़ाते हैं, इतना डिटेल्ड क्लासेस आपको मिलेंगी नहीं कहीं पर भी। इसको लाइक शेयर करते रहना है आपको, ठीक है जी। चलिए, तो विधेयक की बात करते हैं तो साधारण विधेयक प्रारंभिक सदन, देखिए जैसे संसद के स्तर पर लोकसभा राज्यसभा कहीं पर भी साधारण विधेयक प्रस्तुत किया जा सकता था, शुरुआत की जा सकती है, ऐसे ही राज्य के स्तर पर भी विधानसभा या विधानमंडल कहीं, विधानसभा या विधान परिषद दोनों में से कहीं से भी साधारण विधेयक को प्रारंभ किया जा सकता है, किसी में भी किया जा सकता है। ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है कि केवल विधानसभा से ही होगा या केवल विधान परिषद से ही होगा, ठीक है जी, क्लियर। चले, अब एक और ध्यान रखना है कि ये विधेयक मंत्री भी स्थापित कर सकते हैं या अन्य सदस्य, यानी कि सरकारी गैर सरकारी दोनों तरीके के सदस्य जो हैं वो विधेयक प्रस्तुत कर सकते हैं। यानी कि कोई मंत्री है और कोई मंत्री नहीं है, केवल साधारण सदस्य, वो दोनों ही विधेयक प्रस्तुत कर सकते हैं। इसको समझना है। अब तीन स्तर से गुजरता है, पहला पाठन, दूसरा पाठन, तीसरा पाठन। ये सारे पाठन मैंने आपको संसद में समझा दिए हैं, तो यहां पर मैं डिटेल से नहीं जाऊंगा। संसद वाला चैप्टर इसलिए मैं बोलता हूं कि जरूर देख लेना, चैप्टर नंबर 22 पार्लियामेंट, क्योंकि उसमें डिटेल से एक एक चीज बताई है कि पहले पाठन में क्या होता है, ठीक है, कैसे विधेयक का प्रस्तुतिकरण किया जाता है, सार्वजनिक किया जाता है, ठीक है, उसको गैजेट में प्रस्तुत किया जाता है, गैजेट में प्रकाशित किया जाता है, फिर कैसे दूसरा पाठन होता है, चर्चा विचर्चा होती है, फिर तीसरा पाठन होता है, फिर कैसे समिति अवस्था में जाता है, फिर वहां से कैसे आता है, फिर वोटिंग होती है, किस तरीके से होती है, वो सब चीजें हमने समझाई है। अब यहां पर मैं केवल बस रिवाइज करने के तरीके से बताऊंगा, इसलिए संसद वाली क्लास देख लेना सब लोग, उसको मिस मत करना, ठीक है, वो बहुत बड़ी गलती होगी। फर्स्ट पाठन होगा, सेकंड रीडिंग होगी, फिर थर्ड रीडिंग होगी। थर्ड रीडिंग के बाद वो क्या होता है, दूसरे सदन में भेज दिया जाता है। मान लेते हैं कि विधानसभा से बिल हुआ, कोई प्रारंभ हुआ कि हिंदी माध्यम को 50% रिजर्वेशन उस राज्य में जिस राज्य की विधानसभा है, तो वहां से तीन रीडिंग होने के बाद, तीन पठन होने के बाद उसको दूसरे विधायक सदन में भेज दिया जाएगा। अगर दूसरे सदन ने भी पास कर दिया तो राज्यपाल साइन कर देगा, तो वो मामला कानून बन जाएगा, ठीक है। अगर दूसरा सदन पास नहीं करता तो मामला थोड़ा सा गड़बड़ है, उस मामले को समझते हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज है जो यहां पर आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहली चीज तो हम दूसरे सदन की बात करते हैं। दूसरे सदन में विधेयक, अगर विधान परिषद देख लीजिए, अगर विधान परिषद की अगर हम बात करते हैं, विधान परिषद ने ये कोई इसने विधेयक बनाया, इसमें कोई विधेयक प्रस्तुत हुआ, विधेयक प्रस्तुत किया गया कि बेरोजगार लड़कों का भी विवाह अनिवार्य होना चाहिए, या कि बेरोजगार लड़कों को विवाह के लिए देखने वाली फैमिली जो आती है वो इस आधार पर उनको ना नकारें कि वो बेरोजगार हैं। मान लेते हैं इस तरीके का कोई विधेयक लाया गया, तो कितना खुश हो गए लड़के लोग, है ना, क्या मन में लड्डू फूट गया, क्या बात कर रहे हो सर, ये तो आपने दिल की बात छीन ली, है ना। हमारा सबसे बड़ा दुख तो यही था कि बेरोजगारी में रिश्ता नहीं हो रहा था। मान लेते हैं कि इस तरीके का कोई विधेयक लाया गया विधानसभा, विधान परिषद में लाया गया। अब विधान परिषद में यह विधेयक जो है प्रस्तुत भी किया गया, पास भी कर दिया गया। अब ये गया कहां पर? विधानसभा में। फिर उसके बाद इसको विधानसभा में भेजा जाएगा। अब विधानसभा ने अगर इसको पास कर दिया तब तो राज्यपाल के पास चला जाएगा साइन करने के लिए, राज्यपाल साइन कर देगा, कानून बन जाएगा। अगर मान लेते हैं विधानसभा ने इसको पास नहीं किया, इसने इसको खारिज कर दिया, तो ये क्या होगा? समाप्त हो जाएगा, ये बिल समाप्त हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, खल्लास हो जाएगा। जबकि संसद के स्तर पर ऐसा नहीं है। संसद के स्तर पर विधान, अगर राज्यसभा ने कोई विधेयक पास करके लोकसभा के पास भेजा और लोकसभा ने उसको खत्म कर दिया, खारिज कर दिया, पास नहीं किया, तो इसको बोला जाता है लोकसभा और राज्यसभा में गतिरोध हो जाना। विधेयक समाप्त नहीं होता है। फिर उसमें क्या किया जाता है? संयुक्त बैठक की जाती है संसद के स्तर पर। आर्टिकल 108 से राष्ट्रपति संयुक्त बैठक बुला लेता है। यहां पर कोई संयुक्त बैठक नहीं होती है, कोई भी संयुक्त बैठक नहीं है, ज्वाइंट सिटिंग नहीं होती है मेरे दोस्त, यह ध्यान रखिएगा। तो इसका मतलब यहां पर आपने क्या देखा, विधानसभा के पास पावर है, गजब की पावर है कि वो विधान परिषद के विधेयकों को समाप्त कर सकता है, कर सकती है, ठीक है। और कोई ज्वाइंट सिटिंग, कोई संयुक्त बैठक का प्रावधान राज्य के स्तर पर नहीं होता है। यहां से सवाल कई बार मुख्य परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा में आपसे पूछ लिया जाता है। वो कैसे सवाल आएगा उसका मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। सवाल ऐसे रहेगा कि भाई निम्नांकित कथनों पर विचार करें, आपसे कहा जाएगा, और निम्नांकित कथनों पर विचार करवाते हुए आपसे कहेंगे, पहला कथन, लोकसभा राज्यसभा के गतिरोध को समाप्त करने के लिए संयुक्त बैठक संसद के पीठासीन अधिकारी या लोकसभा के पीठासीन अधिकारी द्वारा बुलाई जा सकती है। दूसरा कथन दिया जाएगा, राज्य के स्तर पर विधानसभा और विधान परिषद में विधेयक पर गतिरोध होने पर राज्यपाल संयुक्त बैठक बुला सकता है। तीसरा कथन जो है वो आपको दे दिया जाएगा। विधान परिषद एक सतत चलने वाली, चलने वाला सदन है जिसका विघटन नहीं होता है। चौथा कथन आपको दे दिया जाएगा, विधानसभा की अधिकतम संख्या 500 से ज्यादा नहीं हो सकती है। और अब आपको कहा जाएगा सही कथन चुनिए और आपके विकल्प रहेंगे ए एक और दो सही, बी दो और तीन सही, सी तीन और चार सही, डी दो और चार सही। कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। चलिए सभी लोग, सारे लोग आंसर दीजिए, जितने भी मेरे प्यारे दोस्त हैं जो आंसर दे सकते हैं। इसी तरीके से क्वेश्चन आएगा, ठीक है, जब भी पढ़ेंगे तो इसी तरीके से क्वेश्चन आएंगे। तो कुछ ही लोग आंसर दे रहे हैं, तो मैं आपको बता देता हूं करेक्ट आंसर जो है तीन और चार इसका करेक्ट रहेगा। पहला और दूसरी स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, पहली और दूसरी स्टेटमेंट गलत है, थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट इसकी करेक्ट रहेंगे। इस चीज को ध्यान में समझना है, ठीक है, क्योंकि संघ के स्तर पर जो संयुक्त बैठक बुलाई जाती है वो राष्ट्रपति के द्वारा बुलाई जाती है, पीठासीन अधिकारी के द्वारा नहीं बुलाई जाती है, ठीक है जी, इस चीज को समझना है। तो थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। राज्य के स्तर पर कोई संयुक्त बैठक होती नहीं है, ठीक, ये हो जाएगा। तो ये तो मामला एक कंडीशन आपने देख ली, पहली कंडीशन कि अगर विधान परिषद ने विधेयक पास करके विधानसभा में भेजा तो क्या-क्या हो सकता है, कानून बन भी सकता है और वो मामला वहीं पर रद्द भी हो सकता है। अब दूसरी कंडीशन पर आ जाते हैं। दूसरी कंडीशन क्या है कि मान लेते हैं कि विधानसभा ने कोई विधेयक पास किया, विधानसभा ने एक विधेयक पास किया, ठीक है, इसका विधेयक पास हो गया, ये विधेयक पास करके अब ये कहां जाएगा, ये जाएगा विधान परिषद के पास, विधान परिषद के पास। अब विधान परिषद क्या कर सकती है इसके ऊपर, विधान परिषद इस पर अपनी सहमति दे सकती है, तो राज्यपाल के पास भेज दिया जाएगा साइन करने के लिए। विधान परिषद इसमें संशोधन करवा सकती है, ठीक है, ये संशोधन अगर करेगी तो ये विधेयक दोबारा से विधान परिषद विधानसभा के पास जाएगा। विधान परिषद इसके ऊपर कोई कार्यवाही ना करे, कोई कार्यवाही ना करे, तीन महीने तक ये स, ये होता है कि विधान परिषद कोई भी कार्यवाही नहीं करे, ठीक है, ये चीज है। या एक और चीज कर सकती है कि वो उसको अस्वीकृत कर दे, वो उसको माने नहीं। तो पहला वाला मामला तो ठीक है, ये हो गया तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये जो तीन मामले हैं ना, अगर ऐसी सिचुएशन हो जाती है तो ऐसी सिचुएशन में ये बिल क्या है, ये दोबारा से विधानसभा में जाएगा, दोबारा जाएगा विधानसभा में, विधानसभा में ना तो ये बिल समाप्त होता है और ना ही इसके ऊपर संयुक्त बैठक होगी। ध्यान से समझिएगा, ना तो ये बिल समाप्त होगा ना ही इस पर संयुक्त बैठक होगी, ये बिल दोबारा से जाएगा विधानसभा में। अब विधानसभा अगर इसको दोबारा से पास कर देती है, दोबारा से पास कर देती है, दोबारा पास करके फिर से ये विधान परिषद के पास जाएगा।
विधान परिषद के पास जाएगा। इस वाली प्रक्रिया के लिए अधिकतम तीन महीने का समय मिलता है। तीन महीने का समय रहता है विधान परिषद के पास कि तीन महीने के अंदर अंदर या तो आप इसको रिजेक्ट करो या इसको एक्सेप्ट करो या इसमें अमेंडमेंट करके वापस भेजो या इसके ऊपर तीन महीने तक कुछ भी कार्रवाई ना करो तो वो फिर से ऑटोमेटिकली वापस आ जाएगा विधानसभा में। तीन महीने तक वो इस समय यहाँ पर डिले कर सकती है। अब वो मामला आ गया विधानसभा में दोबारा। विधानसभा ने एज इट इज दोबारा से पास कर दिया बिना कोई संशोधन के। संशोधन कर भी कर सकते, करना चाहे तो, लेकिन मान लेते बिना संशोधन के एज इट इज पास कर दिया। पास होकर के दोबारा विधान परिषद के पास जाएगा। अब विधान परिषद को कहा रहेगा कि भाई एक महीने के अंदर आप अपनी इस पर राय बताओ, एक महीने का टाइम रहेगा। इस एक महीने के अंदर इनको या तो इसको पास करना पड़ेगा या इसको खारिज करना पड़ेगा, ठीक है, या इसके ऊपर कोई, कोई कार्यवाही नहीं कर रहे। सेम वैसी चीजें। अब ये कुछ भी करें, एक महीने के बाद ये मान लिया जाएगा कि ये विधेयक पास हो गया। कुछ भी करें कोई फर्क नहीं पड़ता, यही माना जाएगा कि हाँ भाई अब ये मामला पास हो गया। जैसे घर में होता है ना, फैमिली के अंदर इस तरीके की चीजें होती हैं, फादर और मदर, मम्मी और पापा में कई बार कि जैसे कि मान लेते हैं, जैसे मैं मेरी फैमिली का बताता हूं कि किस तरीके से होता है कि मम्मी को कोई चीज चाहिए घर के लिए, मान लेते हैं कि मम्मी को घर के लिए वॉशिंग मशीन चाहिए, ठीक है, तो मम्मी पापा को बोलते कि भैया देखो जी, ए जी सुनते हो ललित के पापा, भाई बहुत दिन हो गए काम करते करते, हाथ से कपड़े धोते धोते, अब मेरे से नहीं धुलते, मेरे को वॉशिंग मशीन चाहिए, ठीक है। और मम्मी को पता है कि पापा के पास लिमिटेड सैलरी आती है, बहुत सैलरी सैलरी आती नहीं। जो ईमानदार गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं उनका हाल ऐसा ही होता है कि उनका महीने का घर एंड महीने का खात्मा होते होते उनके पैसे खत्म हो जाते हैं तनख्वाह के। अगर उनके बड़े बड़े बच्चे हैं, दो तीन बच्चे हैं, जैसे हम तीन भाई बहन हैं, तो पैसे खत्म से हो जाते थे, कुछ बचता नहीं था। ऐसे में कोई सामान खरीदना है, कोई चीज खरीदनी है, तो हमें पापा की महीने सैलरी को तीन चार महीने बचाने के बाद फिर चीजें करनी पड़ती थी। तो मम्मी ने बोला कि भाई वॉशिंग मशीन चाहिए, पापा ने बोला कि ठीक है भाई देखते हैं, सोचते हैं। थोड़े दिन लटकाया, थोड़े दिन देखा, चीजें इधर उधर से अरेंज करने की कोशिश करी, ठीक है, नहीं हुआ। तीन महीने, दो तीन चार महीने काम किया, नहीं हुई, नहीं आई। फिर एक दिन मम्मी को जवाब दे दिया कि भैया वॉशिंग मशीन मेरे से नहीं आएगी। तो कुछ दिन मम्मी को गुस्सा आया, थोड़े शांत रही, कुछ दिन चुपचाप रही, फिर प्यार मोहब्बत से फिर से समझाया, फिर से बोला कि देखो जी मैं जा रही हूं अपने मायके, ठीक है, और मेरे आने तक वॉशिंग मशीन होनी चाहिए, वॉशिंग मशीन नहीं भी तो आप जानो और आपका काम जाने, अपने कपड़े आपके जितने भी आप अपने आप धोना, मैं तो नहीं धोऊँगी, तो मेरे को अपने गाँव मायके से वापस आने तक वॉशिंग मशीन चाहिए, ठीक है। तो ऐसे में थोड़ा टाइम बीत गया। दूसरे अल्टीमेटम में भी पापा जी ने पास वो वॉशिंग मशीन नहीं ला करके दी। मम्मी आई, अब घर के गृह मंत्री तो मम्मी ही है, मम्मी से बड़ा गृह मंत्री थोड़ी होगा, पूरे घर का होल्ड तो उन्हीं के उस पर चलता है, ठीक है। पापा की इतनी हिम्मत कि मम्मी के मर्जी के खिलाफ कुछ कर ले और मम्मी जो ठान ले वो काम ना हो घर के अंदर। तो मम्मी ने कपड़े धोने बंद कर दिए, अनशन पे बैठ गए। तो थक हार करके पापा ने क्या किया, पर्सनल लोन लिया और वॉशिंग मशीन वो लेकर के आ गए। तो अल्टीमेटली पापा ने क्या किया, उस उन्होंने विधान परिषद की भूमिका निभाई, वो किसी मुद्दे को देरी करते चले गए, डिले करते चले गए। उन्होंने तीन चार महीने लटका दिया मम्मी को, लेकिन मना नहीं कर पाए। वॉशिंग मशीन आई ही आई, विधानसभा ने जो विधेयक किया वो पास हुआ ही हुआ, वो माना गया, है ना। तो ऐसे मम्मी ने विधानसभा की भूमिका निभाई कि उन्होंने भाई जो जिद कर ली वो हुआ ही हुआ, थोड़ा देर लगा, थोड़ी देरी हुई, डिले हुआ, लेकिन वो चीज आ गई। तो यही अंतर है यहां पर विधान परिषद में और विधानसभा के अंदर, ठीक है जी। उम्मीद करता हूं कि आपको थोड़ा सा समझ में आया होगा कि किस तरीके से चीजें हुई, ठीक है जी। चलिए, तो <laughs> इसमें आपने क्या देखा कि पापा के पास कोई पावर नहीं थी। हालांकि इंडिया में बहुत कम सिचुएशंस ऐसी होती है जब पुरुष के पास शक्ति ना हो, वो पितृसत्तात्मक सोसाइटी हमारे में भी है, लेकिन हमारे पापा थोड़े से सीधे हैं, वो काम पे ज्यादा फोकस रखते हैं, वो घर वाले मामलों में जो है होता था, तो उनमें मम्मी को ही एक्सेप्ट करते थे कि भैया आप ही हो मेरे गृह मंत्री, होम मिनिस्टर, आप जैसे कहोगे। और मेरे पापा, मैं बहुत सारे लोगों को लगता है यार ये कैसे इंसान है, लेकिन मैं समझता हूं कि मेरे पापा से समझदार इंसान कोई नहीं है। अगर वो बात इसलिए मैं बता रहा हूं कि अगर आपको घर के अंदर शांति से जीना है और बिल्कुल सुकून की जिंदगी जीनी है, किसी तरीके की टेंशन नहीं चाहिए, किसी तरीके की समस्या नहीं चाहिए, हथियार डाल दो पत्नी के सामने, ठीक है, उनको अपने ऊपर का दर्जा बना करके रखो। अगर आपने वो कर लिया, आपसे सुकून भरी जिंदगी कुछ नहीं है। मैंने अपने पापा मम्मी और मेरे दादा दादी के एक्सपीरियंस से सीखा, वो दोनों बहुत बड़े बड़े ऑफिसर्स हैं, दोनों दादाजी भी और पापा भी, लेकिन उसके बावजूद घर के अंदर मम्मियों के सामने, दादी के सामने आत्मसमर्पण करे रखते थे और ऐसे में उनकी जिंदगी सुकून से चलती थी, ठीक है। वहीं दूसरी तरफ मेरे एक अंकल हैं, वो थोड़ा ज्यादा मर्दानगी टाइप से झाड़ते थे, वहां पर उन दोनों के बीच में आंटी और अंकल आपस में कई कैच पच कै पै कै पै इस तरीके से चलती थी, खाने को लेकर के झगड़ा, हर चीज को झगड़ा, तो घर में शांति थी नहीं। बार बार अंकल और आंटी के बीच में इस तरीके की समस्याएं होती थी। तो समस्याओं से समाधान यह है कि एक को आप स्वीकार कर लो, उससे आप छोटे नहीं हो जाओगे। तो यहां पर जो है वो इधर सेम यही चीज हुआ, आपने देखा कि विधान परिषद के पास कोई शक्ति नहीं है, विधानसभा जो है वो सुपर पावरफुल है, ठीक है जी। विधानसभा जो है वो क्या है, सुपर पावरफुल, बहुत ज्यादा पावरफुल होगी। विधान परिषद कुछ भी नहीं है, केवल डिले कर सकती है, देरी करने वाला जो है वो सदन है। अब अगर हम बात करते हैं धन विधेयक की, तो धन विधेयक के मामले में भी सेम ही चीज है और कुछ चीज नहीं। जो अगर आपने वहां पर देखा है मेरे दोस्त, क्या कहते हैं, अगर संसद के स्तर पर हम देखते हैं, संसद के स्तर पर अगर हम बात करेंगे तो संसद में क्या होता है, जो चीज होती है वो as it is equal to विधानमंडल होता है, विधानमंडल होता है, कोई अलग नहीं है, कोई भी चेंज नहीं है। कैसे कि यहां पर केवल लोकसभा में ही आप धन विधेयक ला सकते हैं, केवल लोकसभा में ही ला सकते हैं। यहां पर जो है केवल विधानसभा में ही लाया जा सकता है, केवल विधानसभा में ही लाया जा सकता है, विधान परिषद में नहीं ला सकते। ये पास होने के बाद जो है राज्यसभा जो है वो केवल चौदह दिन तक, केवल चौदह दिन तक उसको देरी कर सकती है और कुछ नहीं कर सकती। कुछ भी करे मान लिया जाता है कि उसने पास कर दिया। यहां पर भी विधान परिषद जो है ना वो भी सेम वो रखती है सिचुएशन। विधान परिषद में क्या होता है, ये भी चौदह दिन तक डिले कर सकती है, चौदह दिन से ज्यादा डिले ये भी नहीं कर सकती। सेम ही चीज है। धन विधेयक हमेशा निम्न सदन में प्रस्तुत किया जाएगा। निम्न सदन का जो पीठासीन अधिकारी है वही ये बताएगा कि ये धन विधेयक है कि नहीं, उसका प्रमाणीकरण अंतिम रहेगा। उच्च सदन जो है केवल चौदह दिन तक उसको डिले कर सकता है, उस पर चर्चा कर सकता है, विचर्चा कर सकता है, ठीक है। बाकी उसने उसमें अगर संशोधन किए हैं, उसको खारिज किया है या कोई काम भी नहीं किया, उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। चौदह दिन के बाद ये मान लिया जाता है कि ये पास हो गया, ठीक है, ये चीज है। क्लियर? तो ये हो गया मनी बिल का मामला। ये दोनों में ही इक्वल सा है, एक जैसा है, कोई भी अंतर नहीं है। अब आ जाते हैं राज्यपाल की स्वीकृति। मान लीजिए विधानसभा और विधान परिषद दोनों ने बिल पास कर दिया और दोनों का बिल पास होने के लिए बाद कानून बनाने के लिए कहां जाएगा? तो भाई कानून बनाने के लिए तो राज्यपाल के पास जाएगा ना, राज्यपाल साइन करेगा उसके ऊपर। तो राज्यपाल के पास तीन चार विकल्प होते हैं। पहला तो वो सहमति दे दे, मामला खत्म, कानून बन जाएगा, ठीक है। दूसरा क्या करता है, वो उसको रिजेक्ट कर दे, है ना, सहमति ना दे, सहमति ना दे, ठीक है। तीसरा चीज जो है वो क्या कर सकता है, वो उसको पुनर्विचार के लिए भेज दे। धन विधेयक को नहीं भेज सकता, ये ध्यान रखना। जो धन विधेयक है ना, इसके अलावा, धन विधेयक के अलावा बाकी विधेयकों को वो पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। अगर पुनर्विचार के लिए भेज देगा और एक बार फिर से विधानमंडल ने उसको पास करके राज्यपाल के पास भेजा, तो फिर राज्यपाल को साइन करने ही करने पड़ेंगे, राज्यपाल उसके ऊपर मना नहीं कर सकता। लेकिन राज्यपाल के पास एक बहुत अनोखी शक्ति है, अनोखी शक्ति है, एक अनोखी पावर है, जिसको बोलते हैं कि वो राष्ट्रपति के लिए, राष्ट्रपति के विचार के लिए विचारार्थ सुरक्षित रख ले, सुरक्षित रखे विधेयक को।
ठीक है, यानी कि ये कहेगा कि भाई ये विधेयक, ये बिल ऐसा है, इसमें कानून का कोई मामला है और इसके ऊपर राष्ट्रपति की परमिशन लेनी जरूरी है, तो वो ऐसे किसी भी विधेयक को राष्ट्रपति की परमिशन के लिए रख सकता है। अब जब वो राष्ट्रपति के विचार के लिए सुरक्षित रखता है तो ये राष्ट्रपति के पास जाता है। इसमें सेम वही चीज होती है, राष्ट्रपति सहमति दे सकता है, राष्ट्रपति उसको होल्ड कर सकता है, राष्ट्रपति उसको पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। ठीक है, अब पुनर्विचार के लिए भेज दिया, विधानमंडल ने फिर से पास करके भेजा, राज्यपाल ने एक बार फिर से राष्ट्रपति के पास भेजा, तो ऐसे में अनिवार्य नहीं है कि राष्ट्रपति साइन करेगा ही करेगा। अगर राष्ट्रपति के पास वही विधेयक दोबारा से आ गया तो भी कोई ऐसा प्रावधान नहीं है कि इसको साइन करना पड़ेगा, और ना ही कोई ऐसी टाइम लिमिट बता रखी कि कितने समय के अंदर आपको इसको पास करना पड़ेगा। इसका मतलब यह है कि एक बार कोई विधेयक राष्ट्रपति की विचार के लिए अगर सुरक्षित रख लिया गया तो वो डब्बे में गया, फिर वो नहीं होने का पास। ऐसे मामले आमतौर पर राजनीतिक अधिक होते हैं, पॉलिटिकल अधिक होते हैं, संवैधानिक कम होते हैं। हालांकि ये प्रावधान, ये शक्ति राज्यपाल को इसलिए दी गई थी ताकि कोई भी सरकार अगर संविधान के खिलाफ जाकर के कोई गलत तरीके से कोई कानून बनाने की कोशिश करे, उसकी इस प्रवृत्ति को रोका जा सके। लेकिन वास्तविकता में क्या होने लग गया है भारत के अंदर कि सेंटर की जो विरोधी, सेंटर में जो दल है, केंद्र का जो दल होता है, उसका विरोधी दल अगर किसी राज्य में है तो उसमें राज्यपाल के माध्यम से या तो उसके विधेयकों को सुरक्षित रखवा करके परेशान करवाया जाता है, या वहां पर राष्ट्रपति शासन लागू करके परेशान करवाया जाता है। ये बहुत सारे हथियार हैं जिसका प्रयोग राज्यपाल के माध्यम से कराया जाता है। अगर आपने राज्यपाल वाला चैप्टर नहीं देखा है तो देख लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है, उसमें मिल जाएगा। इससे पहले ही राज्यपाल ही मैंने करवाया है, देख लेना, चैनल पे भी मिल जाएगा या मेरे नाम से सर्च कर लेना, मिल जाएगा। रिवीजन कराया बहुत बढ़िया तरीके से, उसमें ये सारी चीजें डिस्कस की हैं। तो ये सारी की सारी चीजें यहां पर राज्यपाल की स्वीकृति के लिए हो जाएंगी। मनी बिल का हो गया। अब स्थिति देख लेते हैं इनकी। जैसे हमने संसद के स्तर पर देखा था ना मेरे दोस्त, पार्लियामेंट के लेवल पर हमने देखा था कि कुछ मामलों में लोकसभा और राज्यसभा बराबर थी, जैसे साधारण विधेयक पास करना। कुछ मामले ऐसे थे जिसमें लोकसभा राज्यसभा से अधिक शक्तिशाली थी, जैसे संयुक्त बैठक, जैसे धन विधेयक। कुछ मामले ऐसे थे जिसमें राज्यसभा अधिक शक्तिशाली थी लोकसभा से, जैसे कि नई अखिल भारतीय सेवा बनाना, जैसे कि राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने के लिए संसद को प्राधिकृत करना। ऐसे ही व्यवस्था राज्य के लिए भी है। राज्य के विधानमंडल में कुछ मामले ऐसे आते हैं जब विधानसभा और विधान परिषद दोनों बराबर होते हैं, कुछ मामले ऐसे होते हैं जिसमें विधानसभा विधान परिषद से अधिक शक्तिशाली होती है, लेकिन सरप्राइजिंगली ऐसा कोई मामला नहीं है जिसमें विधान परिषद विधानसभा से अधिक शक्तिशाली होती हो। राज्य के केंद्र के स्तर पर आपने देखा ना कि राज्यसभा कई मामलों में विधान लोकसभा से ज्यादा शक्ति रखती है, लेकिन राज्य के स्तर पर विधान परिषद जो कि यहां का उच्च सदन है, एक भी मामला ऐसा नहीं है जिसमें वो विधानसभा से ज्यादा शक्ति रखती हो, ओवर पावर रखती हो। तो हम कुछ बराबर वाली शक्तियां देख लेते हैं कि जहां पर वो बराबर हो। बराबर वाला कौन कौन सा है? तो सबसे पहले समानता की साधारण विधेयक। साधारण विधेयक आप विधानसभा में भी ला सकते हो, विधान परिषद में भी ला सकते हो, ठीक है, दोनों से ही पहली बार तो दोनों से ही पास कराना पड़ता है, ठीक है, ये है। हाँ, अगर एक बार पास नहीं होता है, खारिज होता है, उसके बाद मामला थोड़ा सा है, लेकिन इनको अगर आप स्थापित करना है तो दोनों जगह लाओगे, ठीक है। असहमति है तो लोकसभा विधानसभा ज्यादा हो जाता है। अध्यादेश अगर राज्यपाल जारी करता है ऑर्डिनेंस, जैसे संसद के स्तर पर, संघ के स्तर पर राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है ना, ऐसे ही राज्य के स्तर पर राज्यपाल अध्यादेश जारी करता है। तो राष्ट्रपति के अध्यादेश को संसद की अनुमति लेनी पड़ती है, छह महीने के अंदर संसद के सामने रखवाना पड़ता है, ठीक है। ऐसे ही राज्य के स्तर पर भी अध्यादेश को विधानमंडल के सामने रखवाना है। अगर दोनों सदन है, विधानसभा विधान परिषद, तो दोनों से ही वो पास होना होता है। नियुक्ति की बात करते हैं तो मुख्यमंत्री और मंत्री दोनों सदनों में से किसी भी सदन के हो सकते हैं, तो बराबर है इस मामले में। जरूरी नहीं है कि केवल विधानसभा से ही हो, विधान परिषद से भी कोई व्यक्ति मुख्यमंत्री बन सकता है और मंत्री बन सकता है, इस मामले में दोनों बराबर हैं, ठीक है। संवैधानिक निकाय जो रिपोर्ट देते हैं, जैसे कि राज्य वित्त आयोग हो गया, राज्य लोक सेवा आयोग हो गया, भारत का जो कैग जो राज्य से संबंधित रिपोर्ट देता है, ऐसी रिपोर्ट को विधानमंडल के सामने रखा जाता है, तो दोनों सदनों के सामने रखा जाता है, विधान परिषद और विधानसभा, जहां पर भी दोनों सदन है, तो इस मामले में वो बराबर है, ठीक है। अब मुद्दा आ जाता है असमानता। अब यहां से आपको पता चलेगा कि विधानसभा कितनी ज्यादा पावरफुल है। असली शक्ति, असली पावर विधानसभा। रीजन क्या, डायरेक्टली इलेक्टेड लोग हैं, एमएलए हैं। कोई भी एमएलए बनने के बाद ऐसे ही चौड़ा होकर के नहीं घूमता। एमएलए तो एमएलए, एमएलए के रिश्तेदार वो ज्यादा चौड़े होते हैं। मैं कई बार गाड़ी देखते, गाड़ी के शीशे पे लिखा रहता है भूतपूर्व विधायक के जीजा का भतीजा, भाई साहब, है ना, लंबा लंबा। जो डायरेक्ट विधायक हो उसका तो फिर भी लिखा हुआ मान ले कि हाँ भैया ये विधायक रहे, लेकिन विधायक के जीजा का भतीजा है या विधायक की साली के देवर का भाई, मतलब कहां कहां का क्या क्या रिश्ता, ऐसे लिखा करके चलते बड़े ही कि हाँ भैया जानते नहीं हमारे रिश्तेदार विधायक हैं, दो मिनट में दो मिनट में अंदर करा देंगे या दो मिनट में वर्दी उतरवा देंगे। इस तरीके की चीजें कई जगह देखने को मिलती हैं। और एक ये बहुत खराब टेंडेंसी है जो मैंने देखा है, हर स्टेट में देखा है, खास करके अगर मैं बात करूं जहां पर मैं ज्यादा रहा हूं तो मैं उनका ऑब्जर्वेशन मैंने ज्यादा किया है, बाकी स्टेट्स में मैं इतना नहीं रहा तो मेरे को नहीं पता। जैसे कि मैंने उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में, राजस्थान में, इन तीन जगहों पर मैंने, क्योंकि इन्हीं तीनों जगह पर मैं ज्यादा घूमा हूं, रहा हूं, तो मैंने एक टेंडेंसी देखी है। अपनी गाड़ी के ऊपर हर कोई, अगर किसी ने एक बार पत्रकारिता शुरू करी तो लिखवाएगा प्रेस, पत्रकार। कोई दिल्ली पुलिस में सिपाही हो गया, हरियाणा पुलिस सिपाही होगा, वो अपनी गाड़ी के ऊपर लिखाएगा पुलिस। कोई कोर्ट में काम कर रहा है तो वो वहां पर लिखा, उसमें लिखवा लेगा मैजिस्ट्रेट, चाहे वो कोर्ट में कुछ भी हो लिखवा लेगा, लेकिन अपनी गाड़ी पे इस तरीके से लिखवा करके घूमते हैं लोग। मतलब हद है, कुछ भी होगा ना तो इतना तरीके से उनको लगता है कि अगर ये लिखने से हम आम आदमी से अलग हो जाएंगे, वो अपने आप को आम आदमी से अलग समझने लग जाते हैं। और दूसरे उनके मन में एक धारणा ये चल रही होती है कि ये सारी चीजें पद पोजीशन लिखने से हमें छूट मिल जाएगी कुछ मामलों का उल्लंघन करने की, जैसे कि ट्रैफिक के रूल्स का उल्लंघन करने की, कि गाड़ी के ऊपर लिखवा लिया डीएम एसडीएम, या गाड़ी के ऊपर लिखवा दिया न्यायाधीश, है ना, हाई कोर्ट के वकील, वकील ये भी लिखा रहता है, मैं वकील साहब। तो उनको लगता है कि हमको छोटा मोटा रूल ब्रेक करेंगे, रेड लाइट जंप कर दी या छोटा मोटा और एक्सीडेंट हो गया, टोल नहीं भी दिया तो मामले चले जाएंगे, बच वो एक ये प्रवृत्ति भी इसके पीछे रहती है। हालांकि ये बहुत ही गलत तरीके की प्रवृत्ति है, इस तरीके से नहीं करना चाहिए। और इसके अलावा भारत में जाति प्रथा भी बहुत हावी है। कई मामलों में आप देखोगे, मैंने मैक्सिमम ये देखा है, जो जिस जाति से बिलोंग करेगा उस गाड़ी के ऊपर बड़ी ही शान शौकत से लिखवाएगा जाति का नाम, ठीक है, क्षत्रिय, ब्राह्मण, यादव, राजपूत, जाट, गुज्जर, वाल्मीकि, पंडित, पुरोहित, मतलब हर तरीके की जाति जो भी होंगे वो वैसा लिखवाएंगे उसके ऊपर कि ये भाई इनसे आपकी कोई बड़प्पन नहीं झलक रहा, ना ही आप कुछ बड़े बनने वाले हैं। ये सब ये दिखाता है कि आपका मानसिकता कितनी संकुचित है, कितने खतरनाक आप एक चंगुल में फंस चुके हो ऐसे लोगों के जो केवल राजनीतिक रोटियां सेकते हैं, जो आपके काम कभी नहीं आने वाले। ठीक है, इन सब चीजों से निकल जाओ, जाति धर्म और ये लिखने, इनके बजाय अगर आपको कुछ लिखवाना ही है तो कुछ ऐसी चीजें लिखवाओ जिससे उन लोगों को सम्मान मिले जो लोग वास्तविकता में। बाकी आपकी चॉइस, आप जो भी करना चाहो, मैं तो एक आपको बस सिर्फ सजेशन दे रहा हूं, ये अनिवार्य नहीं कि आप फॉलो करो, लेकिन मैं एक सजेशन दे रहा हूं कि इन सब चीजों से निकल जाना चाहिए। यूनिटी इन डाइवर्सिटी का अगर आप देखोगे ना तो आपको अपनी गाड़ी, बाइक जहां पर भी लिखवाना है तो इस तरीके की चीजें लिखवाइए जिन्होंने देश के लिए कुछ हेल्प, कुछ बहुत बड़ा काम किया, उन लोगों के लिए कुछ चीजें लिखिए। जैसे मैं मेरी बाइक्स की बात करता हूं, मेरी जो, मेरे पास जो बुलेट है और जो मेरी गाड़ी है, उनके ऊपर मैं हमेशा जय जवान जय किसान एक साइड में लिखवाता हूं और एक साइड में जय हिंद जय भारत लिखवाता हूं हमेशा।
दोनों दो तरफ लिखवाए रखते हैं, एक तरफ जय जवान जय किसान, एक तरफ जय हिंद जय भारत। आपका अपना हीरो हो सकता है, मेरे हीरो किसान और जवान है, मैं उनको मानता हूं कि वो इस हीरो है मेरे लिए, कि उन्होंने देश के लिए वो इतना सेक्रीफाइस करते हैं, दोनों ही, उनके बिना जीवन नहीं चलता। आप अपना कोई भी वो लिख सकते हैं जो अभी आपका हीरो हो। जैसे मान लीजिए आपका कोई हीरो, आप डॉक्टर को हीरो मानते हैं, ठीक है, तो आप उनके लिए लिखिए, है ना, या आप खून ब्लड डोनेट करने वाले को हीरो मानते हैं तो उसके बारे में लिख दीजिए, है ना। इस तरीके की चीजें वो थोड़ा ज्यादा है, कोई इस तरीके की चीजें जो देश में एकता लाएं, दोस्ती लाएं, ऐसी चीजें मत लगाओ जिससे कि जात पात और बढ़े, धर्म भाषा आपस में और लड़ते रहे, रिजिड होते चले जाएं मामले, और उससे कुछ मिलना विलना है नहीं। चलिए, तो असमानता की बात कर रहे हैं हम विधानसभा की, कि कुछ ऐसे मामले हैं जिसमें विधायिका जो है ना, विधानसभा जो है वो सुपर पावरफुल होती है। जैसे कि वित्त विधेयक, वित्त विधेयक केवल विधानसभा में ही लाया जा सकता है, विधानसभा ही पास करेगी, विधान परिषद चौदह दिन तक देर कर सकती है, उसके अलावा कुछ नहीं कर सकती। ना तो वो संशोधन, ना ही ऐसे कुछ भी कर ले, कुछ भी नहीं कर सकती, चौदह दिन तक डिले कर सकता है। कोई विधेयक वित्त विधेयक है या नहीं, ये विधानसभा के अध्यक्ष डिसाइड करते हैं। साधारण विधेयक, उसके मामले में भी आपने प्रोसेस देख लिया, उसको पास करने का अंतिम अधिकार जो है वो विधानसभा को ही है। विधान परिषद जो है केवल चार महीने तक डिले कर सकती है मैक्सिमम किसी विधेयक को, उसके अलावा वो नहीं कर सकती है। ठीक है, जो अगर हम बात करते हैं ना विधानसभा की, तो विधान परिषद केवल चार महीने तक किसी विधेयक को डिले कर सकती है, साधारण विधेयक को, उसके बाद यही विधानसभा की पावर चलती है। ठीक है, अधिकतम चार माह के लिए वो रोक सकती है। पहली बार में तीन महीने, दूसरी बार में एक महीना, जो मैंने स्ट्रक्चर आपको समझाया था सेम वही। ठीक है जी, अनुदान की मांग पर वोट नहीं डाल सकती, केवल चर्चा कर सकती है। अविश्वास प्रस्ताव नहीं पारित कर सकती। विधानसभा के पास जो सबसे बड़ी शक्ति है वो ये है कि वो सरकार बना सकती है, सरकार गिरा सकती है, यानी कि कार्यपालिका को बना सकती है और कार्यपालिका को समाप्त कर सकती है। विधानसभा में जिसके पास बहुमत होगा उसकी सरकार बनेगी, कार्यपालिका बनेगी, जिसके पास बहुमत नहीं होगा उसकी सरकार गिर जाएगी। अविश्वास प्रस्ताव के माध्यम से सरकार गिरा दी जाती है। ऐसी कोई भी पावर ना तो संघ के स्तर पर उसके उच्च सदन यानी राज्यसभा के पास नहीं है, और ना ही राज्य के स्तर पर उसका जो उच्च सदन है यानी कि विधान परिषद उसके पास भी नहीं है। इस तरीके की शक्ति नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि उनका सरकार बनाने में भी कोई योगदान नहीं है। अब सरकार बनाने में योगदान क्यों नहीं है? क्योंकि वहां पर डायरेक्टली सीधे इलेक्टेड, सीधे निर्वाचित सदस्य नहीं है, अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्य हैं। और लोकतंत्र में अंतिम सत्ता लोगों के पास है। इसका मतलब लोगों ने जिसको डायरेक्टली चुना है वही निर्णय लेंगे, वही सत्ता करने का अधिकार, सत्ता पे अधिकार रखते हैं।
इसलिए विधानसभा जो है वही अविश्वास प्रस्ताव कर, पारित करके मंत्रियों को हटा सकती है। राज्य विधान परिषद के पास ऐसी कोई शक्ति नहीं होती है। ठीक है जी। अब अगर विधान, जो मैंने आपको बताया था कि विधान परिषद ने कोई विधेयक पास किया और विधानसभा के पास गया और विधानसभा ने खारिज कर दिया तो वो विधेयक समाप्त हो जाएगा। इसका मतलब यहां पर भी विधानसभा सुपर पावरफुल है। वहीं अगर विधानसभा ने विधेयक पारित किया, विधान परिषद के पास भेजा, विधान परिषद ने खारिज किया, तो उसको दोबारा से विधानसभा के पास लाना पड़ता है, विधानसभा उसको दोबारा से पास करके भेजती है। ठीक है, और फिर उसके बाद भी अगर वो विधान परिषद पास नहीं करती तो मान लिया जाता है कि पास हो गया। इसका मतलब विधान परिषद के कोई भी बिल है वो खारिज किए जा सकते हैं, विधानसभा के कोई भी बिल है उसको खारिज नहीं किया जा सकता, समाप्त नहीं किया जा सकता विधान परिषद के द्वारा। इतनी चीज समझनी है। ठीक है जी। इलेक्शन की बात करते हैं तो राष्ट्रपति और राज्यसभा में राज्य के जो प्रतिनिधि हैं इनके चुनाव में विधान परिषद का कोई लेना देना नहीं है। राष्ट्रपति के इलेक्शन की अगर हम बात करते हैं तो लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा, इनके जो निर्वाचित सदस्य हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, और राज्यसभा की अगर हम बात करें तो जितनी भी विधानसभाएं हैं, केवल विधानसभाएं, इन विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य पार्टिसिपेट करते हैं, बस। विधान परिषद का कोई लेना देना नहीं है, ना तो राज्यपाल, ना तो राज्य के सॉरी, ना तो राज्यसभा के सदस्यों को चुनने के लिए और ना ही राष्ट्रपति को चुनने के लिए। यह चीज समझना है। संविधान संशोधन वाले मामले में भी विधानसभा ही सुपर पावरफुल होती है। जिस तरीके से साधारण विधेयक में देखा, ऐसे ही विधान, अगर संविधान संशोधन का कोई मामला आता है तो उसमें भी विधानसभा ही, उसकी ही स्वीकृति अंतिम मानी जाएगी। अगर विधान परिषद उसके ऊपर कार्रवाई नहीं करती, वो डिले कर सकती है। वही चीज है, सेम सी चीज। अब आप कहोगे सर संविधान संशोधन विधेयक ये कैसी बात हो गई? ये इसलिए हो गया क्योंकि हमारे संविधान में संविधान संशोधन के दो प्रावधान हैं। जब हम आर्टिकल 368 की बात करते हैं संविधान संशोधन की, तो दो प्रावधान है। एक में जिसमें लोकसभा और राज्यसभा ये दोनों दो तिहाई बहुमत से पारित कर दें, संविधान संशोधन हो जाएगा राष्ट्रपति के साइन होते ही। अधिकतर प्रावधान संविधान के ऐसे ही हैं। दूसरे की अगर हम बात करें तो दूसरे में क्या होता है, ऐसा कोई मामला जो भारत की के संघीय ढांचे से जुड़ा हुआ है, इंडिया के फेडरल स्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ है, यानी कि केंद्र राज्य संबंधों से जुड़ा हुआ कोई भी मामला है, उसमें अगर आपको बदलाव करना है, जैसे कि राज्य सूची का कोई विषय आपको समवर्ती सूची में डालना है, तो यह संघीय व्यवस्था का मामला हो गया। ऐसे मामले के लिए संविधान में संशोधन करना है तो आपको लोकसभा प्लस राज्यसभा, इनका तो दो तिहाई बहुमत चाहिए ही चाहिए, विशेष बहुमत तो चाहिए ही चाहिए, इनके साथ साथ 50% राज्यों, राज्य विधानमंडल जो हैं, state legislature.
इनका रेटिफिकेशन, इनका अनुमोदन भी चाहिए साधारण बहुमत से, सिंपल मेजोरिटी से, ये साधारण बहुमत से करते हैं, ठीक है। तो ऐसा कोई भी संविधान संशोधन विधेयक जो राज्यों की परमिशन के लिए, उनके अनुमोदन के लिए, उनके रेटिफिकेशन के लिए भेजा जाता है, तो अगर किसी राज्य में दो सदन हैं, विधानसभा और विधान परिषद, तो वो दोनों सदनों में जाता है, ठीक है। लेकिन अल्टीमेटली लास्टली उसमें अंतिम पावर जो है विधानसभा के पास ही रहती है, विधान परिषद उसको थोड़ा सा डिले कर सकती है और कुछ नहीं कर सकती है, यह प्रावधान है। तो अंततः परिषद का अस्तित्व भी विधानसभा पर निर्भर करता है, यह भी बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि विधानसभा को अगर गठित करना है तो ये प्रस्ताव कौन पास करेगा? विधानसभा प्रस्ताव पास करेगी संसद के पास भेजने के लिए। विधान परिषद को हटाना है तो हटाने का प्रस्ताव कौन पास करेगी? वो भी विधानसभा ही पास करेगी, दो तिहाई बहुमत, विशेष बहुमत से पास करके फिर वो संसद के पास भेजेगी। तो यानी कि इसको हटाना और इसको बनाना, इस चीज की प्रारंभिक, इसका प्रारंभ, इसकी शुरुआत जो है विधानसभा ही करेगी। अल्टीमेट पावर तो संसद के पास है, लेकिन शुरुआत तो यही करेगा ना, विधानसभा करेगी। यानी कि फिर संसद जो है विधान परिषद को समाप्त कर सकती है और बना भी सकती है, ठीक है जी। तो इसी बात पर विनोद जी आ गए आपके, विनोद और भाई साहब आ गए। देख रहे हैं ना विनोद सर क्या बता रहे हैं? हाँ हाँ देख रहा हूं, यही ना कि विधानसभा की सिफारिश के बाद संसद विधान परिषद को समाप्त कर सकती है, बना भी सकती है, समाप्त भी कर सकती है। तो सोचो विनोद भी समझ गया, ठीक है, विनोद को भी समझ में आ गया, आप लोगों को नहीं समझ में आया तो फिर तो लानत है, आप लोग भी समझ जाओ, आपके दिमाग में भी पल्ले पड़ जाना चाहिए। इन सबसे आपने देखा कि एक तुलना आपने देखी, उपरोक्त आधार पर यह स्पष्ट है कि सभा की तुलना में परिषद की शक्तियां लोकसभा की तुलना में राज्यसभा की शक्तियों के मुकाबले काफी कमजोर हैं, ठीक है। राज्यसभा जो है उसको केवल वित्तीय मामलों को छोड़ करके लोकसभा के समान अधिकार प्राप्त है। संघ के स्तर पर देखोगे तो राज्यसभा बहुत पावरफुल है भाई, केवल धन विधेयक के मामले को छोड़ करके, संयुक्त बैठक के मामले को छोड़ करके बाकी सब मामलों में लोकसभा के बराबर है। लेकिन अगर हम परिषद की बात करें दूसरी तरफ, परिषद हर मामले में विधानसभा की अधीनस्थ ही होती है। वो विधान कोई भी मामला देखो तो आप देखोगे वहां पर जो हमने बराबर की समान स्थिति भी देखी थी ना, उस समान स्थिति में भी असहमति होने पर विधानसभा की ही चलती है। तो अधिकतर हर मामले में विधानसभा के वो अधीनस्थ उसके अंडर में रहेगी, विधानसभा अधिक शक्तिशाली रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से पूरी विधानसभा का विधान परिषद के ऊपर जो है प्रभुत्व रहता है। ऐसा इसीलिए कहा जाता है ये रीजन यही है, इसीलिए इसको राजनीतिक सदन कहा जाता है कि ऐसे राजनीतिज्ञ आलोचक बहुत तीव्र आलोचना करते हैं और ये बोलते हैं कि ये उन लोगों की शरण स्थली है जो विधानसभा का चुनाव हार जाते हैं, इलेक्शन नहीं जीत पाते, तो ऐसे में उनकी राजनीतिक तुष्टिकरण की पूर्ति के लिए, उनकी सत्ता की लालसा को पूर्ति करने के लिए विधान परिषद के माध्यम से उनको नामांकित करके या अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित करके मंत्री मुख्यमंत्री बना दिया जाता है। वो बने रहते हैं, जीवन भर चलता रहता है उनका मामला, केवल उसी में है। अब इसका मतलब ये मत समझ लीजिएगा कि विधान परिषद बिल्कुल ही वो है, कुछ गुण भी होते हैं। कहते हैं ना, खराब घड़ी, गलत घड़ी, जो घड़ी बंद पड़ी है, बंद घड़ी भी दिन में आपको कम से कम एक बार तो सही समय बताएगी ही बताएगी, बताती है कि नहीं? जब वो सही समय हो, एक बार तो सही समय पर पहुंचती है। ऐसे ही विधान परिषद की सिचुएशन है, लाखों बुराइयां हैं, लेकिन फिर भी दो चीजों के कारण इसके पक्ष में तर्क दिए जा सकते हैं। क्या तर्क है, उनको बड़े ध्यान से समझना। सबसे पहला तर्क तो ये कि मान लेते हैं कि विधानसभा ने कोई विधेयक बहुत जल्दबाजी में, जल्दी जल्दी में लोकप्रियता पाने के लिए बस बना करके भेज दिया कि भैया बस इलेक्शन जीतना है, लोकप्रियता पानी है, कैसे भी करके बस बनाया और कर दिया, उसमें कुछ त्रुटियां रहेगी, कुछ कमियां रहेगी। तो ऐसे में विधान परिषद क्या करती है, विधानसभा की उन त्रुटियों को, उन जल्दबाजियों को, उन गलतियों को, उनको जनता के सामने उजागर कर देती है, उन गलत चीजों को होने से रोक देती है। अगर विधान परिषद ने कोई विधेयक वापस भेजा है या उसके ऊपर सहमति नहीं दी तो जनता तक खबर तो पहुंचेगी, जनता जनार्दन को पता तो चलेगा कि क्यों नहीं किया, मीडिया को पता तो चलेगा, सुर्खियां तो बन जाएंगी पूरे भारत की। तो ऐसे में सबको पता चल जाएगा कि क्या गड़बड़ है, क्या गड़बड़ नहीं है। तो ऐसे में सरकार के ऊपर, या, यानी कि विधानसभा जो है ना, विधानसभा में ही सरकार जो सत्ताधारी पार्टी उसका बहुमत होता है, तो उसके ऊपर ये प्रेशर आएगा, ये दबाव आएगा कि आप ये गलत चीज जो है इसको हटाओ, लोगों के फायदे के लिए भलाई, भलाई वाली चीजों को उसको जोड़ो। तो एक तो ये इसमें फायदा करती है। दूसरी चीज, बहुत सारे ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनके पास बहुत अच्छा अनुभव होता है जिंदगी का, अन्य विषयों का, कई सारे मामलों का, जैसे खेल वाले मामले आप देखते हैं ना, समाज सेवा, कला, साहित्य, सहकारिता आंदोलन, विज्ञान, ये ऐसे क्षेत्र है जिसमें कई सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने बहुत काम किया है, अभूतपूर्व तरीके से उन्होंने उसमें मदद की है उन्नति करने में, बहुत व्यवहारिक ज्ञान रखते हैं। अब ऐसे लोग जो है ना वो ज्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते हैं इलेक्शन लड़ने में, या इतना पैसा नहीं होता है, सच्चे ईमानदार व्यक्ति के पास ऐसा पैसा इतना होता ही नहीं है।
तो वो इलेक्शन लड़ नहीं पाते हैं। लेकिन ऐसे लोगों का इनके जो बौद्धिकता है, इनके जो एक्सपीरियंस है, इसका फायदा देश के, राज्य के विकास के लिए लिया जा सकता है, राज्य की उन्नति के लिए लिया जा सकता है, नीतियों को और बेहतर बनाने के लिए लिया जा सकता है। तो ऐसे में विधान परिषद में इनके नामांकन का प्रावधान है। तो ऐसे विशेषज्ञ प्रबुद्ध व्यक्ति राज्य विधान परिषद में नामांकित होते हैं। नामांकित होने पर इनका फायदा राज्य के लिए विधेयकों को, कानूनों को और बेहतर बनाने के लिए किया जा सकता है। तो ये दो इसके हित हैं, दो इसके पक्ष में आप आर्ग्यूमेंट दे सकते हैं। आपसे सवाल आ जाए मुख्य परीक्षा में कि जहाँ संसद के स्तर पर, संघ के स्तर पर विधायिका का उच्च सदन निम्न सदन के लगभग बराबर ही शक्तियाँ रखता है, वहीं राज्य के स्तर पर विधायिका का उच्च सदन निम्न सदन के हमेशा अधीनस्थ प्रतीत होता है। क्या राज्य के स्तर पर उच्च सदन को स्थायी रूप से समाप्त कर दिया जाना चाहिए? आलोचनात्मक विवरण प्रस्तुत करें। इस तरीके से सवाल पूछेगा यूपीएससी घुमा करके। आपको आधे बहुत सारे लोग जो केवल केवल किताब पढ़ते हैं या ऐसी क्लासेस देखते हैं जिसमें दिस एंड दैट, ये हो गया, ये हो गया, वो हो गया, बस वो हवा हवाई हो जाएँगे, वो ये हो गया वो हो गया से नहीं होगा। जो लोग जिंदा थे क्लास में वो लोग इसका आंसर कर पाएँगे। उसमें आपको पहले क्लियरली अंतर बता देना है दोनों के बीच में, ठीक है। और उसके बाद आपको यह बताना है कि हाँ ये बात जरूर है कि विधान परिषद जो है वो एक शक्तिहीन सदन है, लेकिन इसके बावजूद कुछ ऐसे सिचुएशन है, कुछ ऐसे मामले हैं जिसमें विधान परिषद एक बेहतर भूमिका निभा सकती है, निभाती है। तो ये दोनों जो आपको एग्जाम्पल दिए ये दोनों डाल देना है। फिर उसके बाद बता देना है कि इसका निर्धारण करना राज्य की ऊपर छोड़ देना चाहिए, राज्य, क्योंकि राज्य अपने ही विकास या अपने राज्य की परिस्थितियों को अधिक बेहतर समझ सकता है कि भैया उनको वहाँ पर विधान परिषद की आवश्यकता है कि नहीं है। तो लोकतंत्र में अंतिम अधिकार जो है, अंतिम शक्ति जो है वो जनता के पास है और वो जनता का प्रतिनिधित्व राज्य की विधानसभा में है। तो हमें इस चीज के ऊपर कि भैया विधान परिषद होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, ये व्यवस्था जो वर्तमान व्यवस्था है, इस व्यवस्था को जिस तरीके से छोड़ा गया है राज्य की विधानसभा के, उसी के ऊपर छोड़ देना चाहिए। आवश्यकता के अनुसार अगर उनको लगता है कि काम की नहीं है तो वो हटा दें, अगर लगता है काम की है तो वो बना ले। ये कोई अनिवार्य प्रावधान नहीं है। आप वहाँ पर जाते डायरेक्ट यू मत दे देना कि बिल्कुल हटा देनी चाहिए, या ऐसे भी मत लिख देना कि बिल्कुल नहीं हटानी चाहिए। आपको खेलना है, शब्दों के साथ खेल जाना है। यूपीएससी के एग्जामिनर को पता होना चाहिए कि हाँ यार इसमें बंदे में या बंदी में, लड़के में या लड़की में दम है, इसको पास एक अप्रोच है कि ये चीजों को बैलेंस करके लेकर के चल सकता है, बहुत अतिवादी नहीं है किसी चीज में, ना तो बहुत अत्यधिक एक पक्ष में ना ही किसी दूसरे पक्ष में। चीजों को हैंडल करना इसको आता है कि कैसे चीजों को समय के साथ हैंडल करना चाहिए। इस तरीके से चीजें आपको एग्जाम में दी जाएंगी, ठीक है जी। तो आगे बढ़ने से पहले जरा हाउस द जोश बताएंगे। हाउस द जोश कैसा है मेरे दोस्त? जोश, हाउस द जोश, एक आंसर आना चाहिए यार कि हाई सर। थोड़ा जोश हाई रखा करो यार, आप लोग हाई रखोगे तो हमारा भी जोश बना रहता है, हमारा मोटिवेशन भी आपके साथ बना रहता है। और लाइक शेयर करा करो यार, आप लोग लाइक शेयर करते रहा करो इसको। और unacademy का कोर्स जब भी लें तो LYLIVE कोड जरूर अप्लाई करें यार। LYLIVE कोड अप्लाई करेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, बहुत सारे फायदे होंगे, फीस में डिस्काउंट के साथ साथ और मेरा गाइडेंस भी मिलेगी, ठीक है, ये भी है। <clears throat> अब अगर हम बात करते हैं विशेषाधिकार की, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक आर्टिकल है, संसद के भी संसद सदस्यों को विशेषाधिकार मिलते हैं, ठीक है, और विधानमंडल जो है इसके सदस्यों को भी विशेषाधिकार मिलते हैं, ठीक है जी। और इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में दो आर्टिकल हैं जो स्पष्ट प्रावधान करते हैं। सारे लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, मैं आपका देखना चाहता हूं कितने मेरे प्यारे दोस्त हैं जो ये कमेंट बॉक्स में मेरे को ये बताएंगे कि संसद के लिए विशेषाधिकार का कौन सा आर्टिकल है और विधायिका के लिए, विधानमंडल के लिए कौन सा आर्टिकल है जो विशेषाधिकार उनको प्रदान करता है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए सारे दोस्त, सबके सब, सभी के सभी बताइए। बड़ा कंफ्यूजन में है ना कई सारे लोग। चलिए, संसद के लिए आर्टिकल 105 होता है, 105वां। विधानमंडल की बात करते हैं तो 194, एक सौ चौरानवे। ये दो अनुच्छेद हैं जिनके अंदर विशेषाधिकार जो हैं वो दिए गए हैं, ठीक है। और ये विशेषाधिकार दोनों तरीके के होते हैं, ठीक है। इनको दोनों तरीके के विशेषाधिकार मिलते हैं, सामूहिक रूप से भी मिलते हैं और व्यक्तिगत भी मिलते हैं। दोनों तरीके के जो हैं इनके पास ये विशेषाधिकार होते हैं। सामूहिक रूप से अगर हम बात करें तो क्या होता है कि जैसे कि विधायिका जो है वो अपने कार्य संचालन के नियमों का निर्धारण कर सकते हैं, अपने उल्लंघन के मामले पर सजा दे सकते हैं, ठीक है, विशेषाधिकारों के हनन पर सजा दे सकते हैं, सदस्यों को निलंबित कर सकते हैं, अपनी कार्यवाही जो है उनका प्रकाशन कर सकते हैं, बाहरी लोगों को सदन की कार्यवाही में भाग लेने से प्रतिबंधित कर सकते हैं, गुप्त बैठक कर सकते हैं, अगर व्यक्तिगत आधार पर देखें तो व्यक्तिगत आधार पर क्या होता है कि जो भी विधायिका का सदस्य है उसको विधायिका में स्वतंत्र रूप से बोलने की स्वतंत्रता है, किसी भी मुद्दे पर कोई भी बात वो बोल सकता है, उसकी अभिव्यक्ति की आजादी है। उसके बोली गई किसी बात पर आप सदन के बाहर जाकर के, विधायिका के बाहर जाकर के आप उस पर केस नहीं चला सकते, न्यायपालिका में उसके ऊपर केस नहीं हो सकता। इसीलिए आप देखना कि विधायिका के अंदर हमारे नेता लोग खूब खुल करके बोलते हैं, गंदी से गंदी अभद्र भाषाएं भी वो वहां पर खुल करके बोल जाते हैं, आरोप प्रत्यारोप सब करते हैं, जूता चप्पल उठा करके मारना, माइक फेंकना तक का काम वो लोग करते हैं, ठीक है, क्योंकि उनको पता है कि यार यहां पर आजादी है, बाहर तो कुछ होगा नहीं, ठीक है। जिसको एक दूसरे से खुन्नस आ रही होती है ना, खास करके राज्यों की विधायिका में तो ये देखना कि जो लोग दुश्मन, जिनको कोई किसी चीज पर बहुत दूसरे से बहुत ज्यादा गुस्सा है, दुश्मनी है, तो वो बाहर नहीं लड़ेंगे, लेकिन जैसे ही विधानसभा में पहुंचेंगे ना, भाई साहब जो लात मुक्के चप्पल गुस्से जो चलाएंगे एक दूसरे से गुत्थम गुत्था होकर के, डब्ल्यू डब्ल्यू की सारी फाइट, सारे दांव पेच वहां पर दिख जाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि यहां पर अपनी भड़ास निकाल लो, बाहर केस नहीं होने वाला कि विधानसभा में तुमने क्या किया। उसका उल्लंघन करते, हनन करते। हालांकि ऐसे मामलों में फिर जो पीठासीन अधिकारी है वो उनको सजा देता है, उनको निलंबित कर देता है, सदन से उठा करके बाहर फिकवा देता है, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो देखते हैं, ये होती हैं। ऐसे ही और भी कई सारे मामले हैं, जैसे सिविल मामलों में उनको सद, जो सदन चलने से 40 दिन पहले और 40 दिन बाद तक आप उनको गिरफ्तार नहीं कर सकते, आपराधिक मामलों में कर सकते हो, सिविल मामलों में नहीं। तो ऐसे कुछ विशेषाधिकार इनको दिए गए हैं। उसका रीजन ये है ताकि ये स्वतंत्र होकर के अपना पक्ष रख सके। जिस जनता ने इनको अपना प्रतिनिधि चुन करके सदन में भेजा है अपना नेतृत्व करने के लिए, ये उनकी समस्याओं को खुल करके रख सके, हर चीज का जवाब दे सके। क्योंकि लोकतंत्र में कहा जाता है कि चाहे सब लोग निन्यानवे लोग एक तरफ हो जाएं और एक लोग, एक व्यक्ति विपक्ष में हो, उसकी राय अलग हो, तो उस एक व्यक्ति की राय, उस एक व्यक्ति का विचार भी सुना जाना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि उस एक व्यक्ति के विचार से या राय से कुछ चीजें सुधर जाए, इंप्रूव हो जाए, कुछ गलत होने से बच जाए। तो लोकतंत्र में तो सबके पास अधिकार है, सबको इक्वल राइट है, इसीलिए उनके प्रतिनिधियों को इस तरीके के विशेषाधिकार दिए जाते हैं। ये चीजें हैं, ठीक है मेरे जितने भी दोस्त। तो उम्मीद करता हूं आपको क्लास अच्छी लगी होगी। इतने ही था राज्य विधानमंडल में, काम खत्म हुआ। आप में से जितने भी प्यारे दोस्त हैं, अगर आप unacademy का Subscription लेना चाहते हैं तो ये रेफरल कोड जरूर याद कीजिए यार। रेफरल कोड इसका नाम है L Y L I V E, ठीक है, LYLIVE। इस कोड को अप्लाई कीजिए, एग्जाम पास होने तक आपको गाइड करेंगे, कभी भी किसी चीज में कोई प्रॉब्लम नहीं आने देंगे, कोई दिक्कत लाइफ में नहीं आने देंगे, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना है। वन ऑन वन गाइड करेंगे, पूरी फीस में डिस्काउंट भी हो जाएगा आपको। हमारी तरफ से जितनी भी मदद हो पाएगी वो पूरी मदद आपको यहां से मिलेगी, ठीक है भाई।
और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, ठीक है। unacademy Lalit Yadav की पाठशाला मेरा टेलीग्राम चैनल है। मेरे सारे दोस्तों से रिक्वेस्ट है जाकर के ज्वाइन कीजिए। आपके लिए मैंने फ्री में सारे पीडीएफ डाल दिए, फ्री में, कोई भी फ्री में नहीं डालेगा, फ्री में सारे नोट्स नहीं देगा। मैंने आपको सारे के सारे नोट्स, सारी की सारी बुक्स फ्री में दे दी हैं, आपको कभी भी किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम वहां पर नहीं आएगी, ठीक है जी। मेरे जितने भी दोस्त हैं सब लोग उसको ज्वाइन कीजिए, चलिए जाइए, और आपको हर चीज का सपोर्ट वहां पर मिलेगा। हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, बाइलिंगुअल में भी है, दोनों में है। मेरी क्लास का नोटिफिकेशन भी वहां पर मिलेगा, मेरी पर्सनल डिटेल्स भी मिलेंगी, आप मेरी टीम से संपर्क भी कर पाएंगे एडमिशन से रिलेटेड, ठीक है। और Subscription के लिए अगर आपको कॉन्टेक्ट करना है तो मेरी टीम से कॉन्टेक्ट कर लेना। टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, वहां पर नंबर है। और अगर आपको मेरे से बात करनी है एडमिशन लेने से पहले तो आप मेरी टीम को बोलना, वो आपकी बात मेरे से करवा देंगे। मेरे मैनेजर को बोलना, वो आपकी बात करवा देंगे मेरे से, ठीक है। मैं अपने सारे स्टूडेंट से करता हूं वन ऑन वन। एडमिशन लेने के बाद तो आपको फिर हम डायरेक्टली पूरा गाइड करेंगे one on one, proper video call पर, कोई प्रॉब्लम नहीं आने देंगे कभी भी, ठीक है जी। इस चीज को ध्यान रखना है। और ऐसे ही बस प्यार देते चले जाना, आपके प्यार के भूखे हम। आप जितना प्यार करेंगे उतना ज्यादा हम आपको और बेहतर सेवाएं देंगे, और ज्यादा सर्विस देंगे। लाइक शेयर आपका प्यार दिखाता है, ठीक है। और आप जब Subscription लेते हैं तो ये कोड आप अप्लाई करना जरूर। पर्सनल गाइडेंस सबसे इंपॉर्टेंट है। मैं बताता हूं कि बिना गाइडेंस के कुछ नहीं है कि क्या पढ़ना, कब पढ़ना, कितना पढ़ना आप, क्योंकि हर स्टूडेंट की सिचुएशन अलग है, सभी स्टूडेंट एक जैसे नहीं है, हर किसी के लिए एक अलग, एक ही स्ट्रेटेजी सब पे काम नहीं करेगी। सबके मेंटल परिस्थितियां, मानसिक योग्यताएं अलग हैं, शैक्षणिक पृष्ठभूमि अलग है, सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि अलग है। तो ऐसे में हर किसी की अपनी अपनी अलग अलग समस्याएं हैं, तो उनको पहचान करके उनके लिए स्ट्रेटेजी बनाने की कब क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किस पे ज्यादा फोकस करना है, किस पे कम करना है, ये एक टीचर कर सकता है जब वो खुद इन्वॉल्व होकर के अपने स्टूडेंट को गाइड करे। मैं अपने सारे स्टूडेंट्स के साथ गाइड इन्वॉल्व होता हूं पर्सनली, तो वो आपको एक हेल्प मिल जाएगी अगर आप Subscription लेते हैं इस कोड से, L Y L I V E code से। दूसरा, आप जब मोटिवेशन डाउन है, जब हारे हुए हैं, परेशानी में, उस समय आपको उठा करके सही रास्ता दिखाए पर्सनली, वो काम भी एक टीचर कर सकता है और वो मैं करता हूं। तो हम अपनी, अपने अनुभव से, अपने जो भूतकाल में गलतियां की है उनके आधार पर हम आपको गलती करने से बचा सकते हैं। ये एक सबसे बड़ी चीज है। तो वो तभी होगा जब एक टीचर खुद गाइड करे। तो मैं तो करता हूं खुद से गाइड, आप बात करोगे, आपको मेरे से बात करनी होगी, आप बोलना मैनेजर को, वो करवा देंगे, ठीक है। एडमिशन के बाद तो आप डायरेक्ट पर्सनल डिटेल आपके पास देंगे, मेरे पर्सनल ग्रुप में रहोगे। लेकिन मैं ये कहता हूं आप पहले बात करके देखना, अगर आपकी पहले बात नहीं हो पा रही तो फिर बाद के भरोसे पर तो रहना ही मत किसी से कि भाई बाद में होगी नहीं। अगर आपको Subscription लेना है पहले बोलना है कि भाई Subscription लेना है, सर से बात करनी है, मेरी टीम आपकी बात मेरे से करा देगी, मैं करता हूं, ठीक है, क्योंकि मैं मानता हूं कि आप लोग हैं तभी मैं यहां पर पहुंचा हूं, नहीं तो नहीं। आप लोगों का प्यार है इसीलिए मैं यहां पर हूं, आप लोगों के प्यार ने ही हमें बनाया है, नहीं तो और कुछ नहीं। तो ऐसे में हमारा भी, हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि कम से कम जो हम पर भरोसा करके आए हैं, हम पर बिलीव करके आए हैं, उन लोगों को हम प्रॉपर सही रास्ता दिखाएं, सही उनका मार्गदर्शन करें, उनको गाइड करें, ठीक है जी। तो कोड याद रखिएगा जितने भी हमारे दोस्त हैं, LYLIVE रेफरल कोड, जरा कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए क्या रेफरल कोड है, कमेंट बॉक्स में सब लोग लिख करके बताएंगे LYLIVE, ठीक है, LYLIVE, ये रेफरल कोड है। सुबह 9 बजे संसद का चैप पार्ट 2 होगा। हमने पार्लियामेंट वाला चैप्टर क्योंकि वो ज्यादा बड़ा था तो उसका एक सेशन 2 घंटे का लिया था, उसका थोड़ा सा एरिया बच गया 2-2.5 घंटे का, बाकी का आधा बचा हुआ हिस्सा वो सुबह 9 बजे होगा। सुबह 9 बजे क्लास होगी, सब लोगों को 9 बजे आ जाना है, ठीक है। और रात में 9 बजे हम लेंगे नगर निगम की क्लास। सोमवार को आपकी पूरी की पूरी laxmikant के जो बाकी के बचे हुए जितने भी चैप्टर्स हैं, जितने भी बचे हुए चैप्टर्स हैं, वो सारे के सारे मैं एक ही क्लास में, एक मैराथन क्लास में कंप्लीट कर दूंगा। लगभग चैप्टर नंबर 70 से लेकर के 80 वो बचे हुए हैं, 70 टू 80, ठीक है, 70 से लेकर के 80 बजे तक। उससे पहले वाले मैंने ऑलरेडी करवा दिए हैं। धुआंधार रिवीजन सीरीज की आप प्लेलिस्ट देखेंगे, उसमें आपको सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे, वो रिवीजन हो गया है। तो एक ही दिन में आखिरी के 10 चैप्टर हैं वो मैं करवा दूंगा, 3 से 4 घंटे की क्लास रहेगी, उसमें वो सारा समाप्त हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि मंडे को, सोमवार को, या हाँ सोमवार को आपकी पूरी laxmikant समाप्त हो जाएगी, पूरा रिवीजन समाप्त हो जाएगा। तो एकमात्र ऐसा Educator आपको मिलेगा जिसने अपना पूरा कोर्स फ्री में करवाया है सबके लिए, डिटेल से भी लाइन बाय लाइन भी सारी पॉलिटी पढ़ा दी, एनसीईआरटी भी करवा दी, और उसका सुपर फास्ट रिवीजन, धुआंधार रिवीजन भी करा दिया पूरी m laxmikanth का 40 से 45 घंटे में, और वो भी अच्छे की पॉइंट्स के साथ, बने बनाए नोट्स भी आपको लिए करा दिए, और आपको सारे नोट्स फ्री में दे भी दिए, ठीक है। तो ये मेरी तरफ से एक प्रयास था, एक कोशिश थी कि मैंने अपनी सारी चीजें आपको कंप्लीट करके दी। एनसीईआरटी जो है 12th क्लास की स्टार्ट करेंगे, जो सेकंड एनसीईआरटी है, और 11th क्लास की जो सेकंड एनसीईआरटी है वो 2 एनसीईआरटी अभी बची हुई है, उनको मैं फिर से करा दूंगा, अभी नए शुरू करा दूंगा, ठीक है। और 12th क्लास की जो एक आईआर वाली एनसीईआरटी, उसके 3 चैप्टर अभी पेंडिंग हैं, तो मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, या हाँ बुध, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, वो 3 दिन में 3 एनसीईआरटी के तीनों चैप्टर्स को हम मैराथन क्लास लेकर के कंप्लीट कर देंगे। इंटरनल सिक्योरिटी का एक एरिया, एक क्लास और होगी जिसमें हम करंट के मुद्दे डिस्कस करेंगे, समसामयिक मुद्दे आंतरिक सुरक्षा से संबंधित, जो जैसे कोरोना वाला मुद्दा हो गया और भी कई सारे मुद्दे हैं, उन सबको हम देखेंगे। जैसे कर्नाटक का हिजाब वर्सेस भगवा वाला विवाद हुआ, उनसे कैसे आंतरिक सुरक्षा को खतरा, साइबर क्राइम, ये कई सारी चीजों के ऊपर हम एक क्लास में डिस्कस करेंगे। उसके बाद आंतरिक सुरक्षा भी कंप्लीट हो जाएगी और एक क्लास लेकर के आएंगे चार से पांच घंटे की आपदा प्रबंधन की मैराथन, उसमें आपदा प्रबंधन हो जाएगा। तो ये सारी की सारी चीजें इसी महीने पंद्रह तारीख से पहले पहले करा दूंगा, ठीक है। क्या कह रहा हूं, पंद्रह तारीख से पहले पहले ये सारी चीजें समाप्त कर देंगे। सोलह तारीख से हम एक नई शुरुआत करेंगे ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी और इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी और बाइलिंगुअल क्लास, जो बाइलिंगुअल क्लास जो पेंडिंग है वो रिज्यूम कर देंगे उसके बाद, ठीक है जी। तो आपके लिए बहुत सारी करेंगे, हिस्ट्री भी स्टार्ट करेंगे, इकोनॉमिक्स भी स्टार्ट करेंगे, चिंता ही मत करो। इंडियन सोसाइटी वो भी स्टार्ट करेंगे। अब रेगुलर क्लासेस आएंगी, अब दोबारा से आ गए हैं, अपना खराब दौर था उस खराब दौर से निकल करके एक बार फिर से आप सबके सामने खड़े हो गए। आप सबने बहुत प्यार दिखाया इंस्टाग्राम पर, खास करके आप लोग जिस तरीके से पर्सनली हमसे जुड़े, मैसेज किए, फॉलो किया, तो उस सब के लिए धन्यवाद। आप सबके प्यार ने ही हमें हमेशा मजबूती दी है, स्ट्रोंग बनाए। आगे भी आपके लिए हम इसी तरीके से फुल्ली डेडिकेटेड रहेंगे, अपनी तरफ से जितना हो सकता है वो पूरा करके देंगे, ठीक है। तो चलिए लाइक शेयर करते चले जाइए सारे दोस्त जितने भी हैं, लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। LYLIVE रेफरल कोड है, प्लस पर मेरा ऑप्शनल कोर्स जो है वो political science and international relations है, पीएसआईआर में पढ़ाता हूं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, बाइलिंगुअल में भी, और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन लोक प्रशासन है। तो इस महीने दिसंबर महीने में हम शुरू करेंगे राजनीति विज्ञान, political science and international relations. अगले साल फरवरी या मार्च में हम लोक प्रशासन स्टार्ट करेंगे और जून के आसपास जाकर के प्री खत्म होने के बाद हम सोशियोलॉजी, समाजशास्त्र वैकल्पिक विषय स्टार्ट करेंगे। तो प्लस के ऊपर मैं तीन ऑप्शनल सब्जेक्ट पढ़ाने वाला हूं जो मैं पढ़ाता हूं, पीएसआईआर पढ़ाऊंगा, लोक प्रशासन कराऊंगा और समाजशास्त्र कराऊंगा, ठीक है। तो आप में से जो भी स्टूडेंट पर्सनली जुड़ना चाहते हैं, डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, Subscription लेना चाहते हैं, तो मैं आपको बता रहा हूं गाइडेंस सबसे इंपॉर्टेंट है, उसके बिना नहीं हो पाती है चीजें। क्लासेस तो हर कोई कराता है, टीचर की गाइडेंस रेगुलर है। तो इसके लिए आपको ये कोड अप्लाई करना है LYLIVE। मेरे से बात करनी है, Subscription की जानकारी ज्यादा चाहिए टीम से, एडमिशन से पहले मेरे से कुछ बातें करनी है तो टेलीग्राम चैनल पर टीम का नंबर है, उनको बोलिए कि सर से बात करनी है एडमिशन के रिगार्डिंग, वो बात करा देंगे आपकी मेरे से। टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। फिर से बोलता हूं, unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, ठीक है। चलिए तो जाने से पहले एक बार हाउस द जोश का आंसर देंगे सभी लोग। हाउस द जोश, हाउस द जोश, हाउस द जोश, एक आंसर आना चाहिए हाई सर।
हाउस द जोश? जोश कैसा है भाई, हाई है कि नहीं? एक आंसर आना चाहिए आपका कि हाई है जोश बहुत। जितना हाई रहेंगे हाई जोश रहेगा, पॉजिटिव एनर्जी बनी रहेगी, सकारात्मकता बनी रहेगी। सकारात्मक रहोगे तो नेगेटिव चीजों से बचते चले जाओगे। जो लोग आपके बारे में नेगेटिव चीजें बोलते हैं या आपको पीछे खींचने की कोशिश करते हैं, आप अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते चले जाएंगे। तो एक हाई जोश हमेशा रहना जरूरी है, ठीक है। आपसे मिलते हैं अगली क्लास में, सुबह मिलते हैं जल्दी ही। सुबह हमारे यहाँ सेशन रहेगा क्या, संसद का पार्ट टू, पार्लियामेंट का पार्ट टू, उसको हम डिस्कस करेंगे। नौ बजे मिलिए। तब तक के लिए आप सबको शुभकामनाएं, आप सबको बेस्ट विशेष। वीडियो को लाइक जरूर करना है, शेयर करना है, क्लास खत्म होने के बाद कमेंट करके बताना है कि क्लास कैसी लगी, ठीक है, और आपको क्या चाहिए मेरे से वो मेरे को बताना है उन सबको, क्योंकि वो कमेंट्स मैं खुद से पढ़ता हूं और मैं खुद ही रिप्लाई भी करता हूं उनका, तो आपको पूरी हेल्प होगी। हमारी डिटेल्स, पर्सनल डिटेल्स भी उसके माध्यम से आपको मिल जाएंगी। चलिए तो जल्दी मिलते हैं आपसे। आप सबको मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत, let's crack it.